Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audio Verse. Martial Peak chapter 1041 से 1050। महल के बाहर शेंतू ने एक बार फिर माफी मांगी, भाई यांग, मैं तुम्हें केवल यहाँ तक भेज सकता हूँ, मेरी पहचान बहुत संवेदनशील है, अगर मैं तुम्हारे साथ जाऊंगा तो यह बहुत अधिक ध्यान आकर्षित करेगा। वहां अपना ख्याल रखना। जूटोंग आपका साथ देगा और आपको अपनी सुरक्षा बनाए रखने के लिए आवश्यक सभी जानकारी प्रदान करेगा। जिया लोंग ने जल्दी से मॉन्स्टर रेस कल्टीवेटर के रूप में जोड़ा, जो देवेश के साथ उसका नया स्टार शटल खरीदने और अयस्कों की आपूर्ति करने के लिए आया था, और मुस्कुराया। युवा मास्टर यांग एन, मैं तुम पर निर्भर रहूंगा। देवेश जानता था कि यह सब शेनतू के अच्छे इरादों से उपजा है, इसलिए उसने मना नहीं किया। भाई यांग, क्या हम फिर मिल सकते हैं? शेनतू ने अपनी मुट्ठियां बंद कर ली। देवेश ने इशारा लौटाया, फिर जूटोंग के नेतृत्व में अपने स्टार शटल को बुलाया और उड़ गया। वाटर मून स्टार के सभी स्टारशिप मूल रूप से वस्तुओं के परिवहन के लिए उपयोग किए जाते थे। पूरे स्टार फील्ड में विभिन्न प्रमुख ताकतें वाटर मून स्टार पर अपनी शाखाओं के माध्यम से हेंगलुओ चैम्बर ऑफ कॉमर्स से ऑर्डर देती थीं। फिर जब सामान तैयार हो जाता था तो चैम्बर ऑफ कॉमर्स स्टारशिप के माध्यम से इन बलों द्वारा निर्दिष्ट सितारों तक सामान पहुंचाता था। रास्ते में जूटोंग के स्पष्टीकरण के अनुसार देवेश को समझ में आ गया कि जिस स्टारशिप पर वे दोनों सवार होने वाले थे वह एमराल्ड स्टार नामक स्थान की ओर जा रही थी, जो रोअरिंग फ्लेम सेक्ट नामक बल का होम स्टार था। यह बल न तो मजबूत था और न ही कमजोर, और इसे पूरे स्टार फील्ड के बीच केवल मध्य रैंक वाला माना जा सकता था। इसने दो कल्टीवेशन स्टार्स को नियंत्रित किया, जिनमें से एमराल्ड स्टार उनमें से एक था। कुल पारगमन समय लगभग आधा वर्ष होगा और रास्ते में कुछ अन्य कल्टीवेशन स्टार्स पर रुकना होगा। युवा मास्टर यांग, आप रास्ते में आने वाले कल्टीवेशन स्टार्स में से किसी एक पर उतरना चुन सकते हैं या एमराल्ड स्टार तक पहुंचने तक स्टारशिप पर बने रह सकते हैं, जूटोंग ने समझाया। समझ गया, समय आने पर मैं निर्णय लूंगा, देवेश ने सिर हिलाया। जूटोंग के पीछे चलते हुए देवेश तेजी से उस स्पेस एरे पर पहुंचे जिसका इस्तेमाल उन्होंने पहले एक बार किया था, फिर दूसरे शहर में स्थानांतरित हो गए और अंततः अन्य किसानों से भरे क्षेत्र में आ गए। यह स्थान एक खुला चौराहा था जो अविश्वसनीय रूप से विशाल था और निश्चित अंतराल पर विभिन्न बड़े और छोटे स्टारशिप पार्क किए गए थे, जिसमें कृषकों की एक अंतहीन धारा थी जो व्यवस्थित तरीके से इन स्टारशिप के अंदर और बाहर सामान ले जा रही थी। बक्सों की सामग्री से सबसे अधिक ऊर्जा का उतार चढ़ाव हुआ और उनमें से कई स्पष्ट रूप से अत्यंत उच्च श्रेणी के सामान थे। जूटोंग द्वारा उसे इस स्थान पर लाने के बाद Devesh Heng Luo chamber of commerce की अपार संपत्ति को देखकर एक बार फिर आश्चर्यचकित हुए बिना नहीं रह सका। बस ये कुछ दर्जन स्टारशिप बहुत बड़ी संपत्ति के लायक थे और इसमें उनके बहुमूल्य माल के भार या उन्हें चलाने वाले अनगिनत कृषकों को भी ध्यान में नहीं रखा गया था। महान ताकतों की शैली वास्तव में महान ताकतों की थी।
दोनों व्यक्ति बहुत दूर नहीं गए थे कि कई सेंट किंग रियलम कृषकों ने उड़ान भरी और उनका रास्ता रोक दिया। स्पष्ट रूप से जानलेवा इरादे से जूटोंग और देवेश की ओर देखा, उनमें से एक ने अपना हाथ उठाया और चिल्लाया, तुम वहां हो, रुको। जूटोंग ने अपने कदम रोके, लेकिन किसी भी तरह की हड़बड़ी नहीं दिखाई, बस अपनी स्पेस रिंग से एक टोकन निकाला और इन दो लोगों को सौंप दिया। कृषकों में से एक ने टोकन स्वीकार कर लिया और धीरे से सिर हिलाने से पहले इसकी सावधानीपूर्वक जांच की, अब कुछ भी नहीं पूछा और बस जूटोंग और देवेश को साथ ले गया। जूटोंग ने फुसफुसाते हुए कहा, युवा मास्टर शेनतू ने पहले से ही सब कुछ व्यवस्थित कर लिया है। हम यहाँ एक वरिष्ठ के साथ जा रहे हैं, जिनके साथ उनके अच्छे संबंध हैं। स्टारशिप गोदी से उड़ते हुए थोड़ी देर बाद जूटोंग की आंखें चमक उठीं और सामने की ओर इशारा किया। जिस दिशा में उन्होंने इशारा किया वह एक Saint King grade high rank starship थी जिसका मुख्य हैच खुला हुआ था और इसमें सामान ले जाने वाले किसानों की एक कतार थी। इस स्टारशिप के बाहर एक बड़ा हट्टाकट्टा आदमी था जिसके हाथ उसकी छाती के सामने थे, उसकी चील जैसी आंखें चमक रही थीं, उसकी अभिव्यक्ति ठंडी उदासीनता की थी। सामान ले जाने वाले सभी किसान अनजाने में उससे दूर रहते थे, उनमें से कई लोग उसकी नजरों में न आने की पूरी कोशिश करते थे। जब जूटोंग और देवेश आए तो यह मोटा आदमी अपनी भौहें सिकोड़ने से खुद को नहीं रोक सका और उसने देवेश की ओर घूरकर देखा, जिससे देवेश को थोड़ा दबाव महसूस हुआ। वरिष्ठ शिन रुई जूटोंग आगे बढ़ा और विनम्रता से उसकी मुट्ठियां पकड़ ली। क्या यह वह है बड़े आदमी जिसे शिनरुई कहा जाता था? ने देवेश को देखा और हल्के से फुसफुसाया, युवा मास्टर शेन तू चाहता है कि मैं उसे इस जगह से दूर ले जाऊं? हाँ, जूटोंग ने सिर हिलाया। वह हमारे चैम्बर ऑफ कॉमर्स से नहीं है। शिनरुई ने अपनी आंखें थोड़ी सिकोड़ लीं और पूछा। जूटोंग ने अपना सिर हिलाया, वह यंग मास्टर शेन तू का दोस्त है। ओह, शिनरुई की आंखों में एक कौतूहल भरी रोशनी दिखाई दी, वह वास्तव में शेन तू का दोस्त है। यह काफी दुर्लभ चीज है। हाँ, मैं उसे यहां से ले जा सकता हूं, लेकिन आपको यह याद रखना चाहिए कि मेरी स्टारशिप पर कोई उपद्रव न करें। सुनिश्चित करें कि वह ईमानदारी से नियमों का पालन करता है, अन्यथा मैं उसे पानी में फेंक दूंगा और उसे तारों वाले आकाश के बीच अपने हाल पर छोड़ दूंगा। निश्चिंत रहें, यंग मास्टर का दोस्त कोई परेशानी नहीं खड़ी करेगा। जूटोंग इस धमकी पर कोई ध्यान न देते हुए हल्के से मुस्कुराया। शिन रुई ने तिरस्कारपूर्वक कहा, यदि वह उपद्रवी नहीं था तो शेन तू उसके गुप्त रूप से प्रस्थान की व्यवस्था करने के लिए इतना उत्सुक कैसे हो सकता है? उसे व्यक्तिगत रूप से देखकर यह स्पष्ट है कि वह कानून का पालन करने वाला व्यक्ति नहीं है। देवेश की ओर गहरी और सार्थक दृष्टि डालते हुए शिनरुई को लगा कि उसने कुछ नोटिस किया है, लेकिन उसने कोई सवाल नहीं पूछा और बस चिल्लाया, पहले से ही अंदर जाओ। बहुत धन्यवाद। देवेश को स्टारशिप में अपने पीछे आने का इशारा करने से पहले जूटोंग मुस्कुराया। जहाज के अंदर अभी भी कुछ किसान इधर उधर भाग रहे थे, उनमें से प्रत्येक अविश्वसनीय रूप से व्यस्त था। जूटोंग ने अपने आसपास की सभी अराजकता को नजरअंदाज कर दिया और कुछ कमरों में पहुंचने से पहले शांति से देवेश को कुछ गलियारों से नीचे ले गया। अगर यंग मास्टर यांग को लगता है कि यह कमरा संतोषजनक नहीं है तो मैं आपको दूसरा कमरा ढूंढने में मदद कर सकता हूं, जूटोंग ने देवेश से सलाह ली। देवेश अंदर चला गया और एक बड़ी खिड़की से आसपास के दृश्यों को देखने लगा, फिर धीरे से अपना सिर हिलाया और कहा, कोई जरूरत नहीं है, इस जगह का दृश्य बहुत विस्तृत है, यह काफी है। जब तक आप संतुष्ट हैं।
वह शिन रुई। शेंतु के साथ उसका क्या रिश्ता है? वह उसकी मदद करने के लिए अपने रास्ते से बाहर क्यों जाएगा? देवेश ने पूछा। सीनियर शिन रुई। जूटोंग ने जवाब देने से पहले एक पल के लिए सोचा, वह यंग मास्टर शेनतू के चाचा हैं। क्या? देवेश स्तब्ध रह गया। एन जूटोंग ने मुस्कुराते हुए कहा, सीनियर शिनरुई बहन यंग मास्टर शेनतू की मां थी। राष्ट्रपति और वरिष्ठ शिनरुई की बहन की मुलाकात कई साल पहले हुई थी, लेकिन विभिन्न कारणों से वे दोनों कभी भी आधिकारिक तौर पर युगल नहीं बन सके। भूल जाओ, आगे मत समझाओ। मुझे यकीन है कि यह एक परेशानी भरी कहानी है। देवेश ने हाथ हिलाया। जूटोंग ने भी कड़वाहट से मुस्कुराते हुए कहा, एन, इससे संबंधित कई अवैतनिक ऋण हैं। यदि यंग मास्टर के पास कोई अन्य निर्देश नहीं है तो मैं पहले सेवानिवृत्त हो जाऊंगा। लगभग एक घंटे के बाद इस स्टारशिप को रवाना हो जाना चाहिए। अच्छा। जूटोंग तुरंत पीछे हट गया। देवेश खिड़की के पास खड़ा हो गया और नीचे भीड़ को देख रहा था। उसका दिल धीरे धीरे धड़क रहा था। उसे एक बार फिर अकेलेपन और अकेलेपन का एहसास हुआ। तारा क्षेत्र इतना विशाल था कि यह लगभग असीमित लग रहा था। वह यहाँ एक बाहरी व्यक्ति था, उसका कोई रिश्तेदार या दोस्त नहीं था और घर बुलाने के लिए भी कोई जगह नहीं थी। वह जहां खड़ा था वहां से सब कुछ विदेशी और दूर लग रहा था। इस अजीब भूमि में एक अकेले पथिक के रूप में देवेश अवचेतन रूप से लिटिल सीनियर सिस्टर की गर्मजोशी और सुयान की कोमलता के बारे में सोचने से खुद को रोक नहीं सका, यहां तक कि आकर्षक शान किंग लुओ के आकर्षण और क्यूई मेंग की तेज बुद्धि को भी याद कर रहा था। जैसे ही ये परिचित चेहरे उसके दिमाग में आए, उसकी धड़कनें थोड़ी तेज हो गईं। क्या वे सभी इस समय खुश और स्वस्थ थे? क्या उन्हें किसी प्रकार की कठिनाइयों का सामना करना पड़ा? क्या वे भी उसके बारे में सोच रहे थे? देवेश के विचार इसी तरह घूमते रहे, जिससे उसका मूड थोड़ा खराब हो गया। हालांकि जब एक निश्चित आकृति उसकी दृष्टि रेखा में दिखाई दी तो ये सभी उदास विचार दूर हो गए और उसकी आंखें सिकुड़ने से बच नहीं सकीं। उसका चेहरा तुरंत उदास हो गया। बाहर विशाल चौराहे पर तीन लोगों का एक समूह धीमी गति से इस ओर चल रहा था। उनका नेतृत्व करने वाला युवक असाधारण रूप से सुंदर था। उसकी त्वचा इतनी गोरी थी कि किसी भी महिला को ईर्ष्या हो सकती थी। उसके लंबे काले बाल धीरे से उसके कंधों पर गिर रहे थे, एक गर्म और मिलनसार मुस्कान जो उसके चेहरे पर वसंत की हवा के समान ताज़ा लग रही थी। वह जहां भी जाता, सामान ले जाने वाली महिला किसान अपनी हरकतें रोक देती और लालसा से उसकी ओर देखने लगती। और तो और वह वास्तव में इसी स्टारशिप की ओर चल रहा था। जुयू। देवेश जल्दी से खिड़की से बाहर निकला और सीधे अपने कमरे से बाहर चला गया, अपने बगल वाले दरवाजे पर पहुंचा और सीधे अंदर चला गया। जूटोंग बिस्तर के ऊपर ध्यान कर रहा था, लेकिन देवेश को अचानक अंदर आते देख वह थोड़ा स्तब्ध हुए बिना नहीं रह सका और पूछा, युवा मास्टर यांग, क्या आपको कुछ चाहिए? देवेश ने उसे गहराई से देखा और ठंडे स्वर में बोला, ईमानदारी से जवाब दो, क्या शेन तूने मुझे बेच दिया? यह सुनकर जूटोंग की अभिव्यक्ति और अधिक भ्रमित हो गई। उसने भौहें चढ़ाते हुए पूछा, यंग मास्टर यांग का इससे क्या मतलब है? अपने लिए बाहर देखो। देवेश ने ठंडी सांस ली। जूटोंग खड़ा हुआ और खिड़की से बाहर देखने लगा। उसकी आंखें तुरंत सिकुड़ गईं और उसने चिल्लाकर कहा, युवा मास्टर जू यू, वह यहाँ कैसे हो सकता है?
अगर आप मुझसे पूछें तो मैं किससे पूछूँगा? देवेश ने व्यंग्य किया, क्या शेन तू ने मुझे धोखा दिया? जूटोंग ने गंभीर भाव धारण किया और उत्तर दिया, यंग मास्टर यांग, यदि आप वास्तव में ऐसा सोचते हैं तो आप यंग मास्टर शेनतू को बहुत अधिक तुच्छ समझते हैं। उसने ईमानदारी से आपके साथ एक दोस्त की तरह व्यवहार किया, वह अचानक आपको कैसे धोखा दे सकता है? इसके अलावा, यंग मास्टर जू यू को कल वाटर मून स्टार छोड़ देना चाहिए था। यह केवल इस तथ्य के कारण था कि यंग मास्टर शेनतू ने आज प्रस्थान करने का निर्णय लिया। कल चले गए। देवेश ने भौहें चढ़ा लीं, उसकी आँखें जूटोंग की ओर घूर रही थीं, उसने अपने भावों में जरा भी बदलाव नहीं आने दिया। इन यंग मास्टर जू यू को एक महत्वपूर्ण मिशन सौंपा गया था और इसे पूरा करने के लिए उन्हें कल निकल जाना चाहिए था। जूटोंग ने ज़ोर से सिर हिलाया। कई लोगों ने उन्हें एक स्टारशिप पर चढ़ते हुए देखा जो वाटर मून स्टार से रवाना हुआ था। तो वह यहाँ कैसे प्रकट हो सकता है? और उसके शीर्ष पर इस विशेष स्टारशिप के लिए जाएँ। देवेश ने साफ़ पूछा। जूटोंग ने कड़वाहट से मुस्कुराते हुए कहा, मुझे नहीं पता। लेकिन young master Yang, young master Shentu ने तुम्हें धोखा नहीं दिया, वह ऐसा कुछ नहीं करेगा। देवेश ने एक क्षण तक उसे घूर कर देखा और फिर आह भरते हुए सिर हिलाया अच्छा मुझे तुम पर विश्वास है। तो क्या अब हमें उतर जाना चाहिए? यह बहुत जोखिम भरा है, उससे टकराने की बहुत अधिक संभावना है, जूटोंग ने जल्दी से हाथ हिलाया, यदि यंग मास्टर जू यू इस स्टारशिप पर यात्रा करने का इरादा रखता है तो बेहतर होगा कि आप यहीं रहें और अपनी उपस्थिति छिपाएँ। उम्मीद है, वह सीनियर शिन रुई के साथ कुछ चर्चा करने के लिए आ रहे हैं। मुझे डर है कि इसकी कोई संभावना नहीं है, देवेश ने कान खड़े करते हुए धीरे से अपना सिर हिलाया। जूटोंग और उसके कमरे छत से अधिक दूर नहीं थे, इसलिए भले ही उसने अपनी इंद्रियों को बढ़ाने के लिए अपनी शक्ति का प्रयोग न किया हो, देवेश बाहर चल रही बातचीत के कुछ अंश सुन सकता था। शिन रुई और जूयू के बीच हो रहे संवाद को सुनकर देवेश को पता चल गया कि शिन रुई वास्तव में इस युद्धपोत पर चढ़ने के लिए यहाँ आया था। देवेश का मूड अचानक खराब हो गया। यंग मास्टर जूयू, जहाँ तक मुझे पता है, आपको कल वाटर मून स्टार छोड़ देना चाहिए था। आप आज अचानक यहाँ कैसे प्रकट हो गए? स्टारशिप के बगल में शिनरुई ने उत्सुकता से पूछा। जूयू ने हल्के से मुस्कुराते हुए कहा, कल कुछ मामले थे जो समय पर नहीं सुलझे थे, इसलिए मैंने पहले उस स्टारशिप को जाने दिया। अंकल शिनरुई एमराल्ड स्टार के लिए नौकायन कर रहे हैं, इसलिए मैंने सोचा कि अगर मैं इसके बजाय आपकी स्टारशिप पर सवार हो जाऊँ तो कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। वैसे भी आप रेनफॉल स्टार से गुजर रहे होंगे, वही मेरी मंजिल भी है। शिनरुई की भौह थोड़ी सी सिकुड़ने से नहीं रोक सकी। जूयू ने इसे देखा और हंसना जारी रखा, क्या मेरी उपस्थिति में कुछ असुविधाजनक है, अंकल शिनरुई? क्या ऐसा हो सकता है कि इस स्टारशिप पर कुछ ऐसा हो जो आप नहीं चाहते कि मैं देखूँ? शिनरुई के रवैये ने उसे कुछ हद तक संदिग्ध महसूस कराया, इसलिए जूयू उसकी थोड़ी जाँच करने में मदद नहीं कर सका। यह सुनकर शिनरुई हंसने लगे, युवा मास्टर जूयू निश्चित रूप से मजाक कर रहे हैं, मेरी स्टारशिप पर केवल रेजिंग फ्लेम सेक्ट द्वारा ऑर्डर की गई सामग्रियाँ हैं, ऐसी कोई चीज कैसे हो सकती है जो मैं नहीं चाहता कि आप देखें। कृपया बेझिझक आगे बढ़े, यंग मास्टर जूयू। इतना कहकर उसने रास्ता खोल दिया। आसपास के सभी कृषकों की गंभीर और सम्मानजनक निगाहों के बीच रैंप पर स्टारशिप तक चले।
जांचें कि क्या इस स्टारशिप पर कोई ऐसी सामग्री है जो यहाँ नहीं होनी चाहिए। जूयू ने कभी भी अपनी मुस्कान नहीं खोई क्योंकि उसने अपने दो अधीनस्थों को एक दिव्य संवेदना संदेश भेजा था। क्या यंग मास्टर को जिन रुई पर तस्करी की आपूर्ति का संदेह है? उनमें से एक ने वापस पूछा। उसे नहीं होना चाहिए, लेकिन अभी वह जिस तरह से व्यवहार कर रहा था उससे मुझे थोड़ी उत्सुकता हो रही है। अत्यधिक सावधानी अनुचित नहीं है। अधीनस्थ जितनी जल्दी हो सके स्थिति की पुष्टि करेगा। तीनों का समूह स्टारशिप के गलियारों से गुजरा और जल्द ही एक आलीशान कमरे में पहुँच गया। केवल सबसे महत्वपूर्ण यात्री ही ऐसे क्वार्टरों में रहने के पात्र थे। जिन कमरों में देवेश और जूटोंग रह रहे थे, वे साधारण क्वार्टर थे जहाँ सामान्य क्रू सदस्य रहते थे। स्टारशिप के बाहर जू और उसके अनुरक्षकों के अंदर जाने के बाद शिनरुई ने ऊपर देखा और दो विशेष रूप से बदसूरत चेहरों को पास की खिड़की से बाहर घूरते हुए देखा। वह वास्तव में सवार हो गया। देवेश की अभिव्यक्ति नाटकीय रूप से डूब गई जब उसने जूटोंग की ओर देखा। जूटोंग का चेहरा भी कांप रहा था। उसने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि वे इस समय जूयू से टकराएँगे। उसे उनके समान स्टारशिप पर चढ़ते हुए देखना तो दूर की बात है। ऐसा लगता है कि युवा मास्टर जू रेनफॉल स्टार की ओर जा रहे हैं। यह चैम्बर ऑफ़ कॉमर्स के अधिकार क्षेत्र के तहत कल्टिवेशन स्टार्स में से एक है और यहाँ से केवल दो महीने की यात्रा है। युवा मास्टर यांग को कुछ समय के लिए इस स्थिति को सहन करना चाहिए। यंग मास्टर जू के जाने के बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा, जूटोंग ने सांत्वना दी। लगता है कोई और चारा नहीं है, देवेश ने बेबसी से सिर हिलाया। हालाँकि वह वास्तव में जू यू से कभी नहीं मिला था और उस समय केवल उसका चेहरा ही अस्पष्ट रूप से देख सका था, दूसरे पक्ष को अभी भी उसकी अनुमानित उपस्थिति याद रखनी चाहिए। अगर देवेश अब जू यू के सामने आता तो यह खुद को उसके हवाले करने से अलग नहीं होता। निजी तौर पर कीमती वस्तुओं का व्यापार करने के रहस्य को बनाए रखने के लिए जू यू ने पहले ही 2000 निर्दोष लोगों को मार डाला था, उसे निश्चित रूप से एक और को मारने में कोई आपत्ति नहीं होगी। जूयू के बगल के दो लोग निश्चित रूप से मास्टर थे, जिन्हें देवेश हरा नहीं सका क्योंकि वह उनसे ज़बरदस्त दबाव महसूस कर रहा था। वह जानता था कि जूटोंग का सुझाव अनुसरण करने के लिए सबसे अच्छा तरीका था। कृपया इसे लें, यंग मास्टर यंग। इसमें अपनी दिव्य भावना डालने के बाद, यदि आपको किसी भी चीज़ की आवश्यकता हो तो आप तुरंत मुझसे संपर्क कर सकते हैं, जूटोंग ने एक संचार प्रकार की कलाकृति निकालते हुए देवेश को सौंपते हुए कहा। देवेश ने इसे स्वीकार कर लिया और इसकी संक्षिप्त जाँच की और तुरंत पता लगा लिया कि यह कैसे काम करता है। देवेश ने संचार के लिए इस्तेमाल की जाने वाली इस तरह की कंपास जैसी कलाकृतियाँ पहले भी कई बार देखी थीं। पर्पल स्टार और स्वॉर्ड यूनियन के कृषकों ने भी संचार के लिए इनका उपयोग किया, लेकिन अब तक ऐसा नहीं हुआ था कि देवेश वास्तव में उनमें से एक को पकड़ सके, जिससे उनकी उत्सुकता थोड़ी बढ़ गई। अच्छा तो मैं पहले वापस जाऊँगा, देवेश ने कम्युनिकेटर को अपनी जेब में रखते हुए कहा। उसने कुछ देर पहले जूयू के नेतृत्व वाले तीन लोगों के समूह के कदमों की आवाज़ सुनी थी और जानता था कि वे अब तक चले गए होंगे, इसलिए फ़िलहाल चलने में कोई समस्या नहीं थी। यंग मास्टर यंग।
जूटोंग ने अचानक उसकी पीठ की ओर पुकारा। क्या कुछ और है? देवेश ने पीछे मुड़कर देखा। जूटोंग ने घोषणा करने से पहले एक क्षण झिझकते हुए कहा, युवा मास्टर शेनतू ईमानदारी से आपसे दोस्ती करना चाहता था। वह आपके विश्वास को धोखा देने के लिए कुछ नहीं करेगा। देवेश ने धीरे से सिर हिलाने से पहले उसकी आँखों में गहराई से देखा, मैं समझता हूँ। उसे केवल यह संदेह था कि शेनतू ने उसे धोखा दिया है, क्योंकि यह स्थिति बहुत संयोग थी। इससे कोई भी भ्रमित हो जाता। हालाँकि जूयू और शिनरुई के बीच हुई बातचीत से देवेश ने पहले ही तय कर लिया था कि यह सिर्फ़ उसकी अपनी गलतफहमी थी। जब शेनतू को पता चला कि उसने चैम्बर ऑफ़ कॉमर्स के तीन कृषकों की हत्या कर दी है तो उसने इसे आगे बढ़ाने का कोई इरादा नहीं दिखाया, इसलिए यह स्पष्ट था कि वह उनकी दोस्ती को कितना महत्व देता था। अन्यथा, उन्होंने उस समय कम से कम एक अप्रिय रूप प्रकट किया होता। हालाँकि उन्होंने ऐसा नहीं किया था। देवेश की तुलना में शेनतू को अपने चैम्बर ऑफ़ कॉमर्स के तीन किसानों की मौत की जरा भी परवाह नहीं थी। अपने कमरे में लौटकर देवेश ने दरवाज़ा बंद कर लिया और बिस्तर पर बैठकर खेती करने लगा। लगभग एक घंटे के बाद विशाल स्टारशिप में एक गुनगुनाहट की आवाज़ गूंज उठी और एक पल के लिए ऐसा लगा जैसे वह हिल गया हो। हालाँकि इसके तुरंत बाद सब कुछ फिर से सुचारू हो गया और स्टारशिप ने धीरे धीरे उड़ान भरी और अपनी दिशा को समायोजित किया। कुछ हज़ार मीटर ऊपर उठने के बाद स्टारशिप तेज़ी से तेज हो गई, प्रकाश की एक लकीर में बदल गई जो तारों वाले आकाश में चली गई। देवेश ने ठीक समय पर अपनी आँखें खोली और अपने कंधे पर नज़र डाली और देखा कि उसकी खिड़की के बाहर का दृश्य तेज़ी से आगे बढ़ रहा है और जल्द ही वाटर मून स्टार की सतह पर सब कुछ अविश्वसनीय रूप से छोटा हो गया। बादलों की मोटी परत से गुजरने के बाद स्टारशिप सितारों के दायरे में पहुँची और तेज़ी से एमराल्ड स्टार की दिशा में आगे बढ़ी। चूँकि वह जानता था कि जू यू भी इस स्टारशिप पर सवार था, देवेश ने अत्यधिक सावधानी बरती, यहाँ तक कि अपना दरवाज़ा भी नहीं खोला। यहाँ तक कि जब वह खेती कर रहा था, तब भी वह सावधान था कि वह अपनी आभा को उजागर न करे ताकि जूयू का ध्यान आकर्षित न हो। जूटोंग द्वारा प्राप्त जानकारी से देवेश को पता चला था कि जूयू उनके निचले स्तर के कमरों से दूर एक अलग स्तर पर प्रथम श्रेणी के स्वीट में रह रहा था, लेकिन देवेश ने फिर भी अपनी सतर्कता में ढील नहीं दी। इतने साल बाहर साहसिक कार्य में बिताने के बाद देवेश पूरी तरह से समझ गया था कि देखभाल और सावधानी ही जीवित रहने की नींव है। यह Saint King grade high rank starship बेहद तेज थी, देवेश के स्टार शटल से कई गुना तेज। स्टारशिप और स्टार शटल की समान रैंक की तुलना करते समय गति के मामले में एक स्टारशिप को हमेशा पूर्ण लाभ होगा। उनके बड़े आकार के बावजूद उनके पतवारों पर उकेरे गए कई स्पिरिट एरेस प्रणोदक उत्पादन में बहुत अधिक वृद्धि प्रदान करेंगे और कल्टीवेटर के स्वयं के सेंट क्यूई के बजाय सेंट क्रिस्टल को उनकी शक्ति के प्राथमिक स्रोत के रूप में उपयोग करेंगे। तारों से भरे आकाश के बीच अनगिनत क्षुद्रग्रह बहते हुए थे। इन क्षुद्रग्रहों में कोई नियमितता नहीं थी। कुछ बड़े थे, कुछ छोटे थे, कुछ बिखरे हुए और सुदूर थे, जबकि अन्य एक साथ एकत्रित होकर एक बड़े क्षुद्रग्रह समुद्र का निर्माण करते थे।
जैसे ही स्टारशिप तारों वाले आकाश के माध्यम से आगे बढ़ी, उसने बड़ी चालाकी से इनमें से अधिकांश क्षुद्रग्रहों से बचा लिया ताकि पतवार को अनावश्यक नुकसान न हो। यदि किसी क्षुद्रग्रह से बचा नहीं जा सकता है तो स्टारशिप से कल्टीवेटर को इसका ट्रैक बदलने या बस इसे नष्ट करने के लिए भेजा जाएगा। यात्रा शांत और शांत थी। देवेश अपने कमरे के अंदर ही रहता था, ज्यादातर खेती करता रहता था, लेकिन कभी कभी अपनी घबराहट को कम करने के लिए बाहर के आकर्षक दृश्यों को भी देखता था। एक दिन उसने अचानक संचार प्रकार की कलाकृति निकाली और जूटोंग से संपर्क करने के लिए उसने अपनी दिव्य भावना डाल दी। युवा मास्टर यांग के पास क्या आदेश है? जूटोंग ने तुरंत जवाब दिया। जूयू के आसपास के दो लोगों के पास किस प्रकार की खेती है? उनमें से एक ओरिजिन रिटर्निंग रियलम मास्टर है और दूसरे को केवल थर्ड ऑर्डर सेंट किंग होना चाहिए। Origin returning realm. Devesh आश्चर्य की भावना महसूस करने से खुद को नहीं रोक सके। अब उन्हें पूरी तरह से समझ आ रहा है कि राष्ट्रपति ओजू को कितना महत्व देते थे। यहाँ तक कि शेंतु के महल में सबसे अच्छे guard Jialong third order saint kings के समान स्तर पर थे, लेकिन जूयू के पास वास्तव में एक ओरिजिन रिटर्निंग रियलम मास्टर था जो अंगरक्षक के रूप में कार्यरत था। राष्ट्रपति ओ के दिमाग में जूयू की स्थिति शेंतु की तुलना में काफी ऊंची होनी चाहिए। जूयू के बारे में क्या? देवेश ने पूछा। दस साल पहले वह सेकेंड ऑर्डर सेंट किंग दायरे में घुस गया था, लेकिन फिलहाल मैं बहुत निश्चित नहीं हूं। जूटोंग ने कुछ हद तक हताश स्वर में कहा, युवा मास्टर जू यू की प्रतिभा उत्कृष्ट है। राष्ट्रपति ओ के कई पुत्रों में जूयू की खेती सबसे अधिक है। युवा मास्टर शेंतु केवल दूसरे स्थान पर हैं। भयंकर, देवेश ने सच्ची प्रशंसा के साथ कहा, जूयू के साथ आने वाले मास्टर के अलावा क्या ओरिजिन रिटर्निंग क्षेत्र में इस स्टारशिप पर कोई अन्य कृषक नहीं है? नहीं, वहां नहीं है। आखिरकार ऐसे स्वामी बहुत आम नहीं हैं। प्रत्येक कल्टीवेशन स्टार पर ओरिजिन रिटर्निंग रियलम मास्टर्स की संख्या कभी भी इतनी अधिक नहीं होती है। उनमें से अधिकांश स्टार फील्ड में बिखरे हुए हैं और प्रत्येक प्रत्येक बल का मुख्य आधार है। वस्तुओं को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजना एक मामूली बात है जिस पर अधिकांश ओरिजिन रिटर्निंग रियलम मास्टर्स कोई ध्यान नहीं देते हैं। केवल अगर कोई अत्यधिक मूल्य की चीज भेजी जा रही है तो उसे एस्कॉर्ट करने के लिए एक ओरिजिन रिटर्निंग रियलम कल्टीवेटर को भेजा जाएगा। यह सब समझाने के बाद जूटोंग एक पल के लिए रुके और पूछा, क्या यंग मास्टर यांग इस स्टारशिप की सुरक्षा को लेकर चिंतित हैं? यदि हाँ, तो आप निश्चिंत हो सकते हैं। Heng Luo chamber of commerce का प्रभाव स्टार फील्ड के हर कोने तक फैल गया है और हमारे अस्तित्व की हर बड़ी ताकत से संबंध है। यहाँ तक कि गैलेक्सी रिज और परित्यक्त लेयर के उन लुटेरों और हत्यारों को भी हमारे चैम्बर ऑफ कॉमर्स के स्टारशिप के बारे में कोई जानकारी नहीं मिलेगी, क्योंकि उन्हें भी हमारे साथ व्यापार संबंध बनाए रखने की जरूरत है। गैलेक्सी रिज और परित्यक्त खो हैंग लुओ स्टार फील्ड की दो महान बुरी ताकतें थीं। देवेश को पहले शेंतु से पता चला था कि ये दोनों ताकतें बड़े पैमाने पर समुद्री डाकू थीं, जिन्होंने स्टार फील्ड में लूटपाट और हत्याएं की, स्टारशिप लूट ली और उनका सामान लूट लिया, जबकि पुरुषों को गुलामों में और महिलाओं को खिलौनों में बदल दिया। वे बेहद क्रूर और क्रूर थे। कोई भी स्टारशिप इन दोनों स्थानों से दूर ही रहेगा। अतीत में स्टार फील्ड की महान सेनाओं ने इन दोनों सेनाओं को घेरने और खदेड़ने के लिए कई बार सहयोग किया था, लेकिन उनके दो ठिकाने प्राकृतिक किले थे और उनमें बेहद मजबूत किलेबंदी थी।
हर बार जब उन्होंने इन दो स्थानों को घेर लिया तो स्टार फ़ील्ड की महान सेनाओं को भारी नुकसान उठाना पड़ा और हालाँकि वे अस्थायी रूप से गैलेक्सी रिज और परित्यक्त लेयर को दबा सकते थे, इससे पहले कि वे ठीक हो जाएँ और फिर स्टार फ़ील्ड पर भयानक बदला लें, उन्हें ज़्यादा समय नहीं लगेगा। इस कृतघ्न कार्य को कई बार दोहराने के बाद अंतः महान शक्तियों ने हार मान ली। जब तक इस स्टारशिप पर चैम्बर ऑफ़ कॉमर्स का प्रतीक चिन्ह है, कोई भी इसके खिलाफ कदम उठाने की हिम्मत नहीं करेगा, जूटोंग ने अपनी आवाज़ में स्पष्ट गर्व के साथ कहा। एन समझ गया। देवेश ने सिर हिलाया, जूटोंग के साथ बातचीत समाप्त करने से पहले अपनी बोरियत को कम करने के लिए कुछ देर तक बातचीत की। अपनी चेतना को अपने ज्ञान सागर में डुबोते हुए देवेश ने अपने आत्मा अवतार को मूर्त रूप दिया और एक बार फिर विशाल स्टार चार्ट का अध्ययन करना शुरू कर दिया। कुछ समय पहले जूटोंग के साथ अपनी बातचीत के दौरान देवेश ने रेनफॉल स्टार और उनके अंतिम गंतव्य एमराल्ड स्टार के बारे में पूछताछ की थी। जूटोंग से देवेश को पता चला कि ये दोनों सितारे समृद्ध विश्व ऊर्जा आभा वाले कल्टीवेशन स्टार्स थे और rainfall star Heng Luo chamber of commerce से संबंधित था, जबकि emerald star raging flame sect का होम स्टार था। इस सामान्य जानकारी को जानने के बाद देवेश उत्सुक हो गए और उन्होंने अपने स्टार चार्ट में एमराल्ड स्टार और रेनफॉल स्टार की स्थिति जानने का फैसला किया। देवेश की दिव्य भावना उसके ज्ञान सागर के ऊपर लटके विशाल स्टार चार्ट में बिजली की तरह उड़ गई। जल्द ही उसे एक कल्टीवेशन स्टार मिला जो जूटोंग द्वारा दिए गए विवरण से मेल खाता था। यह कल्टीवेशन स्टार आधा समुद्र, आधा सूखी भूमि था और लगभग Heng Luo chamber of commerce के home star water moon star के समान आकार था। वर्षा तारा। रेनफॉल स्टार के चारों ओर एक महान सूर्य के साथ साथ कई छोटे चंद्रमा भी थे। ये चंद्रमा रेनफॉल स्टार के गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र के प्रभाव में उसकी परिक्रमा करते हैं, जबकि रेनफॉल स्टार अपने गुरुत्वाकर्षण के प्रभाव में सूर्य की परिक्रमा करते हैं। ये सभी खगोलीय पिंड अदृश्य रूप से फिर भी अविभाज्य रूप से एक साथ जुड़े हुए थे। संपूर्ण तारा क्षेत्र ऐसा ही था और इसका अवलोकन करना किसी प्रकार के भव्य स्वर्गीय सिद्धांत का अवलोकन करने के बराबर था। सूर्य और चंद्रमा दो प्रकार के तारे थे, जो अनिवार्य रूप से किसी भी कल्टीवेशन स्टार के आसपास मौजूद होंगे। सूर्य शानदार धूप देगा, जिससे कल्टीवेशन स्टार की सतह पर पौधों और प्राणियों को जीवन का समर्थन करने के लिए आवश्यक ऊर्जा मिलेगी। चंद्रमाओं ने पवित्र चमक और ठंडी चांदनी बिखेरी जो साधकों को उनके मन और आत्मा को शांत करने की अनुमति देगी। रेनफॉल स्टार को खोजने के बाद देवेश ने स्टार फ़ील्ड की अपनी समझ का उपयोग करके इसके लिए एक सुरक्षित मार्ग तैयार करने की कोशिश करना शुरू कर दिया। जल्द ही देवेश को यह जानकर सुखद आश्चर्य हुआ कि इस स्टार चार्ट पर मार्गों को स्केच करने के लिए अपनी चेतना को कलम के रूप में और अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा को स्याही के रूप में उपयोग करना वास्तव में उनकी दिव्य भावना के उपयोग की समझ को बढ़ाने में सक्षम था। इस अप्रत्याशित खोज से उन्हें कुछ प्रसन्नता हुई। उन्होंने स्टार चार्ट पर अन्य सुरक्षित मार्गों को मैप करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। जब भी उन्होंने एक पूरा किया तो उन्हें अपने स्टार शटल में कॉपी कर लिया। देवेश जल्द ही इस काम में लग गए और धीरे धीरे समय बीतने को भूल गए। प्लॉटिंग और फिर इन सुरक्षित मार्गों को स्टार चार्ट पर कॉपी करने और फिर अपने स्टार शटल में बड़ी मात्रा में आध्यात्मिक ऊर्जा की खपत हुई।
देवेश कई दिनों तक स्टार चार्ट पर एक कल्टीवेशन स्टार से दूसरे कल्टीवेशन स्टार तक विभिन्न सुरक्षित मार्गों का मानचित्रण करता रहा। इनमें से कुछ सुरक्षित मार्ग बेहद लंबे थे और तेज स्टारशिप के साथ भी इसमें कई साल लग जाते थे। अन्य इतने छोटे थे कि उन्हें पूरा करने में केवल कुछ महीनों की आवश्यकता होगी। जैसे जैसे देवेश ने अभ्यास के इस असामान्य रूप को जारी रखा, स्टार फ़ीड के बारे में उनकी समझ और अधिक गहरी होती गई। अपने सम्मिश्रित ज्ञान सागर पर उनकी समझ और नियंत्रण भी उल्लेखनीय दर से बढ़ा। अंदर और बाहर दोनों जगह देवेश को ऐसा महसूस हो रहा था जैसे उसकी आत्मा का बपतिस्मा हो गया हो और उसे उच्चीकृत कर दिया गया हो। हालाँकि वह वास्तव में नहीं जानता था कि जिन विभिन्न मार्गों की वह योजना बना रहा है, उनका कितना उपयोग होगा। अपने ज्ञान सागर में विशाल स्टार चार्ट के साथ स्टार फ़ीड के चारों ओर सुरक्षित रूप से घूमना उनके लिए एक सरल कार्य था। उनकी उपयोगिता को सत्यापित करने का एकमात्र तरीका उन्हें उपयोग में लाना होगा। देवेश ने एक बिंदु पर नए मार्गों की योजना बनाना बंद कर दिया और जिस स्टारशिप पर वह यात्रा कर रहा था, उसकी तुलना अपने द्वारा बनाए गए मार्ग से की। जब उन्हें पता चला कि विशाल स्टार चार्ट का उपयोग करके उन्होंने जो सुरक्षित मार्ग तैयार किया था, वह स्टारशिप के नौकायन मार्ग से बहुत अलग नहीं था तो देवेश काफ़ी उत्साहित हुए और उनका आत्मविश्वास और प्रेरणा दोनों बढ़ गई। देवेश फिर आगे के रास्ते का निरीक्षण करने लगा, यह देखने के लिए कि क्या उन्हें किसी खतरे का सामना करना पड़ेगा। हालाँकि थोड़े समय के अवलोकन के बाद उन्हें कुछ गलत लगा। जिस स्टारशिप पर वह सवार था, वह स्टार फ़ीड के ठंडे और उजाड़ हिस्से में प्रवेश करने से पहले एक या दो दिन के लिए रवाना होगी। इस विशेष क्षेत्र में बड़ी संख्या में क्षुद्र ग्रह थे और आसपास के सभी तारों की रोशनी कमज़ोर और उदास थी, जिसमें कोई आभा नहीं थी। ये सभी तारे मृत तारे थे। जूटोंग से संपर्क करके उन्होंने उनसे इस क्षेत्र के बारे में पूछा। जूटोंग ने तुरंत उत्तर दिया, युवा मास्टर यांग को चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, वह प्रसिद्ध आइस कोल्ड डेड जोन है। हम वास्तव में इससे होकर गुजरेंगे। क्या इसमें कोई समस्या नहीं है? देवेश ने तुरंत आराम नहीं किया और पूछा। और कोई समस्या नहीं है। वाटर मून स्टार से रेनफॉल स्टार की ओर जाने वाला प्रत्येक स्टारशिप वहाँ से गुजरेगा, कोई खतरा नहीं है। जूटोंग को लगा कि देवेश बिना किसी बात के हंगामा कर रहा है और वह चुपचाप खुद से मुस्कुराने लगा। हालाँकि एक क्षण के बाद उसने अचानक आश्चर्य से पूछा, युवा मास्टर यांग को कैसे पता चला कि हम बर्फ ठंडे मृत क्षेत्र से गुजरेंगे? जूटोंग को उसके बारे में जो पता था उसके अनुसार देवेश के लिए उनके मार्ग के बारे में पूर्व ज्ञान होना असंभव था, जिससे वह कुछ हद तक भ्रमित हो गया। देवेश ने स्पष्टीकरण नहीं दिया और इसके बजाय विशाल स्टार चार्ट का अध्ययन जारी रखने और अपनी आध्यात्मिक ऊर्जा में हेरफेर करने की क्षमता में सुधार करने से पहले बातचीत समाप्त कर दी। स्टारशिप के एक अलग, कहीं अधिक शानदार कमरे में जूयू एक आरामदायक कुर्सी पर आराम से बैठी थी। जब वह अपने ओरिजिन रिटर्निंग रियलम गार्ड की रिपोर्ट सुन रहा था तो उसने अपने हाथ में गहरे लाल रंग की वाइन से भरा एक गिलास पकड़ रखा था और उसका स्वाद बड़े ही खूबसूरती से चख रहा था। यंग मास्टर, मैंने गहन निरीक्षण किया और पाया कि इस स्टारशिप पर भेजी जा रही सामग्री में कुछ भी गड़बड़ नहीं है।
यह वास्तव में वही है जो रैगिंग फ्लेम सेक्ट ने बिना किसी अतिरिक्त अपंजीकृत कार्गो के ऑर्डर किया था। कुछ भी अतिरिक्त या गायब नहीं, जू ने धीरे से पूछा। कोई नहीं। मैंने चालक दल में से एक को पकड़ लिया और उसकी याददाश्त पर जासूसी की, फिर भी मुझे कोई समस्या नहीं मिली। ओह, जुलू ने अपने चेहरे पर एक विचारशील भाव दिखाया। उसकी पतली उंगलियाँ उसके लंबे बालों को लापरवाही से उसके चेहरे से दूर कर रही थीं क्योंकि उसकी भौह थोड़ी झुर्रीदार थी। जुलू की हरकतें स्वाभाविक और अनजाने में थीं, लेकिन जब वे पास खड़े उसके दूसरे अधीनस्थ की आँखों में दिखाई दी तो वह आदमी एक मोहक नजर दिखाने से खुद को नहीं रोक सका। उसकी साँसें थोड़ी भारी होने लगीं क्योंकि नजरें धीरे धीरे उसकी आँखों से हट गईं। स्वादिष्ट भोजन को घूरते भूखे भेड़िए के लिए शांत स्वामी। इस आदमी की आभा में तेजी से उतार चढ़ाव शुरू हो गया क्योंकि उसकी ताकत घनीभूत होने लगी। ऐसा प्रतीत होता है कि वह जुयू पर झपटने की कगार पर है, इस बात की जरा भी परवाह किए बिना कि वह भी एक आदमी है। युवा master origin returning realm master को तुरंत एहसास हुआ कि कुछ गड़बड़ है और वह तुरंत चिल्लाया, हम। जुयू अपने चिंतन से जागा और उसने अपने दूसरे अधीनस्थ के चेहरे पर बदसूरत रूप देखा। उसकी क्रिस्टल स्पष्ट आँखें घृणा का एक मोटा अर्थ प्रकट कर रही थीं और वह गुस्से में चिल्लाया, बाहर निकलो। Third order saint king cultivator को आखिरकार होश आ गया जब उसने यह चीख सुनी और उसका चेहरा शर्मिंदगी से लाल रंग में रंग गया। वह चाहता था कि उसे तुरंत रेंगने और छिपने के लिए एक छेद मिल जाए और तेजी से दरवाजे से बाहर निकलने से पहले दया मांगी। उनके जाने के बाद ओरिजिन रिटर्निंग रियलम का बूढ़ा व्यक्ति केवल कड़वाहट से मुस्कुरा सका। युवा मास्टर, आपको अपने परिवेश पर अधिक ध्यान देना चाहिए, अभी वास्तव में वह गलत नहीं था। जुयू ने कहा, ऐसी निराशाजनक धातु दृढ़ता, अब से उसे मेरे पीछे आने की अनुमति न दें। समझ गया, बूढ़े ने दिल में आह भरते हुए धीरे से सिर हिलाया। यदि एक क्षण पहले उसकी अपनी गहन शक्ति और उन्नत उम्र न होती तो शायद वह भी भ्रम की स्थिति में पड़ गया होता जब जुयू ने अनजाने में अपनी आभा प्रकट कर दी थी। उसे अचानक एहसास हुआ कि उसका यह असाधारण युवा मास्टर वास्तव में अफवाह के समान पुरुषों और महिलाओं के लिए घातक था। आमतौर पर उनके आकर्षण का प्रभाव केवल महिलाओं पर ही पड़ता था। हालाँकि जब वह अनजाने में अपनी मंत्रमुग्ध कर देने वाली आभा को उजागर कर देता था तो पुरुष भी उसकी अपील का विरोध करने में खुद को असमर्थ पाते थे। यदि यह व्यक्ति पूर्णतः परिपक्व हो जाए तो कौन उसके आकर्षण का विरोध करने में सक्षम होगा? अगर सामग्री में कोई समस्या नहीं है। शिनरुई क्या छिपाने की कोशिश कर रही है? जुयू ने अचानक कहने से पहले अपने चेहरे पर एक हल्की मुस्कान दिखाई, इसे भूल जाओ, इतनी छोटी सी बात पर और अधिक प्रयास बर्बाद करने का कोई मतलब नहीं है। तुम जा सकते हो। हाँ, ओरिजिन रिटर्निंग दायरे का बूढ़ा व्यक्ति सम्मानपूर्वक सेवानिवृत्त हो गया। आइस कोल्ड डेड जोन में प्रवेश करते ही स्टारशिप की परिभ्रमण गति अचानक कम हो गई। यदि यह अनियमित रूप से घूमने वाले क्षुद्रग्रहों से बचना चाहता तो यह अपनी मूल गति को बनाए नहीं रख पाता। जल्द ही खिड़की के बाहर का आकर्षक दृश्य गायब हो गया और उसकी जगह एक अंधेरे और उजाड़ शून्य ने ले लिया। वास्तव में देखने लायक कुछ भी नहीं था, जैसे कि स्टारशिप अचानक गहरी खाई में गिर गई हो। कभी कभी प्रकाश की कुछ धारियाँ गुजरती, लेकिन जितनी तेजी से वे आती उतनी ही तेजी से गायब भी हो जाती। इस विशाल उजाड़ क्षेत्र से होकर विशाल स्टारशिप बाहरी दुनिया से अप्रभावित रहते हुए सुचारू रूप से आगे बढ़ती रही। यह रास्ता खतरनाक नहीं था, बस थोड़ा उबड़-खाबड़ था।
चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अनगिनत स्टारशिप इस जगह से गुजरे थे और कभी भी किसी तरह की गंभीर दुर्घटना नहीं हुई थी। इसलिए स्टारशिप पर सवार किसानों ने किसी भी प्रकार की चिंता प्रकट नहीं की। हालाँकि स्टारशिप के कप्तान के रूप में शिनरुई ने हमेशा आराम करने की हिम्मत न करते हुए आसपास के वातावरण के बारे में कुछ हद तक सतर्कता बनाए रखी। वह जानता था कि कोई भी दुर्घटना, चाहे बड़ी हो या छोटी, अप्रत्याशित नुकसान का कारण बन सकती है। दो दिन बाद स्टारशिप के सामने एक विशाल क्षुद्रग्रह सागर फिर से दिखाई दिया और शिन रुई ने अपने चालक दल को जितना संभव हो सके प्रभावों से बचने के लिए और भी अधिक सावधानी से काम करने का आदेश दिया। हालाँकि जब स्टारशिप ने इस क्षुद्रग्रह सागर में प्रवेश किया तो किसी अज्ञात कारण से शिन रुई को अचानक एक असहज ठंड महसूस हुई, जैसे कि संकट उस पर था। आखिरी बार उसे यह अनुभूति कई साल पहले महसूस हुई थी, जब एक ओरिजिन रिटर्निंग रियलम कल्टीवेटर उसका पीछा कर रहा था। यह इस अद्वितीय अंतर्ज्ञान का ही धन्यवाद था कि वह आज तक भागने और जीवित रहने में सफल रहा। उन्हें इस व्यक्ति पर बड़ा विश्वास था। इसलिए शिनरुई ने तुरंत खिड़की के बाहर के परिवेश को स्कैन करना शुरू कर दिया, यह देखने के लिए कि क्या किसी प्रकार का खतरा आ रहा है। एक क्षण बाद एक निश्चित स्थान से उसने अंधेरे बर्फठंडे मृत क्षेत्र के बीच प्रकाश का एक सफेद बिंदु देखा। प्रकाश का यह बिंदु एक चमकदार तलवार की तरह अंधेरे को काट देता है। जैसे कि श्रृंखला प्रतिक्रिया शुरू हो गई थी, स्टारशिप के चारों ओर प्रकाश के अन्य बीस सफेद बिंदु दिखाई दिए जैसे पास के क्षुद्रग्रहों के चारों ओर जुगनू बिखरे हुए थे। शिनरुई की पुतलियाँ सिकुड़ गईं और वह अपने फेफड़ों के शीर्ष पर चिल्लाया, पूरी गति से आगे। हमें स्पष्ट करें, किसी ने यहाँ स्टार ब्रेकर स्पार्क्स का उपयोग करके जाल बिछाया है। उसकी चीख पूरे स्टारशिप में गूंज उठी, जिससे बोर्ड पर मौजूद सभी लोग उसे स्पष्ट रूप से सुन सके। पावर रूम में मौजूद किसानों ने जब उसके शब्द सुने तो उनके चेहरे का रंग फीका पड़ गया और उन्होंने इस क्षेत्र से भागने के लिए स्टारशिप की गति को अधिकतम तक बढ़ाने में संकोच नहीं किया। हालाँकि तब तक बहुत देर हो चुकी थी। जैसे ही शिन रुई के शब्द गूंजे, प्रकाश के सभी सफेद बिंदुओं ने एक अजीब ऊर्जा का उतार चढ़ाव भेजा और विस्फोट किया, जिससे सूरज की चमकदार किरणों की तुलना में तेज चमक निकली, जिससे तारों वाले आकाश का सबसे अंधेरा हिस्सा आइस कोल्ड डेड हो गया। क्षेत्र प्रकाश से भरने के लिए सफेद रोशनी से चौंकाने वाली और भयानक ऊर्जा का उतार चढ़ाव निकला, जिससे अंतरिक्ष में लहरें पैदा हुई जो नग्न आँखों को दिखाई दे रही थीं। बीस सफेद रोशनियों की ये लहरें तुरंत ओवरलैप हो गईं और एक दूसरे को बढ़ा दी, जिससे मौत का एक अपरिहार्य क्षेत्र बन गया। आइस कोल्ड डेड जोन के अंदर का स्थान विकृत और टूट गया। असंख्य क्षुद्रग्रह तुरंत वाष्पीकृत हो गए, यहाँ तक कि धूल भी नहीं बची। Saint King grade high rank starship, जो अभी अभी तेज हुई थी, तेजी से इन विनाशकारी लहरों की चपेट में आ गई। अविश्वसनीय रूप से मजबूत पतवार, जो स्टारशिप को स्टार फीड में सुरक्षित रूप से घूमने की अनुमति दे सकती थी, इन लहरों के सामने टोफू की तरह नाजुक थी और आसपास के क्षुद्रग्रहों की तरह राख में बदल गई, जिससे आंतरिक भाग उजागर हो गया। Heng Luo chamber of commerce के प्रत्येक किसान डर से पीले पड़ गए, क्योंकि उनके चेहरों पर दहशत भर गई और उनकी आँखों के सामने उनका जीवन घूम गया। जब विनाशकारी लहरें आती हैं तो चाहे उनकी खेती कितनी भी ऊँची क्यों न हो, सभी खूनी कोहरे में बदल जाते हैं और उनकी हड्डियाँ भी नहीं बचती हैं।
जब शिनरुई पहली बार चिल्लाया, देवेश अभी भी अपने ज्ञान सागर के ऊपर स्टार चार्ट का अध्ययन करने में डूबा हुआ था। अचानक चिल्लाने और उसके बाद घबराहट से कुछ गलत होने का एहसास होने पर उसने समय रहते अपनी चेतना वापस ले ली और महसूस किया कि तीव्र ऊर्जा का उतार चढ़ाव सभी दिशाओं से उसकी ओर आ रहा है, जो ज़बरदस्त बल वे अपने साथ लेकर आए थे, उसने उसे आसन्न मृत्यु का एहसास कराया। उसकी जेब में संचार प्रकार की कलाकृतियाँ हिल गईं और जूटोंग चिल्लाया, युवा मास्टर यंग, जल्दी से। हालाँकि इससे पहले कि वह अपनी बात पूरी कर पाते, संचार कट गया। उसके आसपास का कमरा अचानक ढह गया और जो मलबा बना था वह तेज़ी से बिखर गया और शून्य में गायब हो गया। इसके बाद देवेश का शरीर सीधे तारों वाले आकाश के संपर्क में आ गया। तेज़ी से चारों ओर अपनी नज़रें घुमाते हुए देवेश ने अपने चारों ओर खून के छींटे देखे, क्योंकि हेंगलुओ चैम्बर ऑफ़ कॉमर्स के किसान एक के बाद एक भागने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन तेज़ी से विनाशकारी लहरों से आगे निकल गए और चूर चूर हो गए। अंतरिक्ष में तरंगों ने सबसे तेज ब्लेड की तरह काम किया और इन कल्टीवेटरों को धूल में मिला दिया। देवेश को एहसास हुआ कि वह जीवन या मृत्यु के संकट के बीच में था और उसने तुरंत अपनी ताकत को कम किया और जगह को तोड़ने और इस जगह से भागने की कोशिश में अपना हाथ आगे बढ़ाया। हालाँकि जिस बात ने उसे निराश किया, वह यह थी कि इस समय वह अंतरिक्ष को तोड़ने के परिचित कार्य को पूरा करने में असमर्थ था। उसके चारों ओर हुए विस्फोटों ने आसपास के स्थान को अत्यधिक अस्थिर कर दिया था। इसलिए वह अंतरिक्ष को तोड़ने में असमर्थ था। स्टारशिप के चारों ओर बीस ब्लैक होल जैसी दरारें दिखाई दी, जैसे विशाल मछली के मुँह जो आसपास की हर चीज़ को निगल रहे थे। देवेश पीला पड़ गया और फैलती लहरों की विपरीत दिशा में भागने का प्रयास करने से पहले अपनी ताकत को अधिकतम करने के प्रयास में तेज़ी से अपने दानव देवता परिवर्तन को सक्रिय कर दिया। उसके पीछे मृत्यु की आभा एक निरंतर ज्वार की लहर की तरह उसका पीछा कर रही थी। उसके चारों ओर का स्थान सबसे तेज हथियारों में बदल रहा था, जिससे देवेश का शरीर टुकड़े टुकड़े हो गया, जिससे सुनहरे रक्त की बड़ी धार बहने लगी। दर्द का विरोध करते हुए देवेश ने पागलों की तरह अपने सेंट क्यू को प्रसारित किया और ग्रैंड हेवनली शील्ड्स की एक श्रृंखला को संक्षिप्त किया, साथ ही साथ सिल्वर लीफ आर्टिफैक्ट को बाहर निकाला, जिसका उन्होंने इतने लंबे समय से उपयोग नहीं किया था। इसे एक हल्के पर्दे में बदल दिया, जो उनके रूप के चारों ओर कसकर लपेटा हुआ था। ची ची ची। विघटित स्थान तेज़ी से देवेश की सुरक्षा में कट गया। एक पल में चांदी के प्रकाश प्रभामंडल को तोड़ दिया और silver leaf grade high rank artefact को अंतः गिरने से पहले अगले पल में अपनी आध्यात्मिकता खो दी। कलाकृति वास्तव में सीधे नष्ट हो गई थी। विनाशकारी हमला कम नहीं हुआ और देवेश द्वारा संघनित ग्रैंड हेवनली शील्ड्स उनकी ताकत का विरोध करने में असमर्थ थे। जितनी तेज़ी से वे उन्हें बना सकते थे, उससे अधिक तेज़ी से बिखर गए, जिससे देवेश को सांस लेने के लिए भी कोई जगह नहीं मिली। एक बार फिर भयानक दर्द को सीधे अपने शरीर पर सहते हुए देवेश को इसमें कोई संदेह नहीं था कि अगर उसने कुछ नहीं किया तो वह जल्द ही मर जाएगा। अपनी गति को अपनी सीमा तक बढ़ाते हुए देवेश ने इस आपदा से बाहर निकलने का रास्ता खोजने की कोशिश करते हुए एक बेतरतीब दिशा में गोली चलाते हुए एक हताश दहाड़ लगाई। तभी पास से एक और चिल्लाने की आवाज़ आई।
युवा मास्टर, जल्दी भागो। मैं तुम्हारे लिए कुछ समय खरीदूँगा। भागने में व्यस्त रहते हुए भी देवेश ने आवाज़ के स्रोत की ओर एक नज़र डाली और पास में एक बूढ़े व्यक्ति को खड़ा पाया। उसकी बाहें फैली हुई थीं जैसे कि वह किसी चीज़ को गले लगाने की कोशिश कर रहा हो, विनाश की लहरों की ओर देख रहा हो, एक अजीब ऊर्जा का उतार चढ़ाव फैल रहा हो उसके फिगर से बाहर। जैसे ही ओरिजिन रिटर्निंग क्षेत्र की अनूठी आभा फैली, इस बूढ़े व्यक्ति ने अपने सामने अंतरिक्ष में एक दरार को खोलने और जितना संभव हो उतना विस्तार करने के लिए अपनी पूरी ताकत लगा दी। जैसे ही हिंसक लहरें उसकी ओर बढ़ी, बूढ़े व्यक्ति के चेहरे पर एक निडर भाव आ गया और वह अपनी ज़मीन पर खड़ा रहा, जिससे स्वर्ग की विनाशकारी शक्ति उसके ऊपर आ गई, उसके कपड़े बिखर गए, फिर उसकी हड्डियों से मांस अलग हो गया। हालाँकि इस बूढ़ी माँ के प्रयासों के कारण विनाशकारी ऊर्जा का एक बड़ा हिस्सा शून्य में ले जाया गया था। देवेश को लगा कि उस पर आसपास का दबाव काफ़ी कम हो गया है और उसका दिल खुशी से भर गया। बूढ़े आदमी से कुछ ही दूरी पर एक अविश्वसनीय रूप से सुंदर युवक, जिसके कंधे पर लंबे बाल थे, उस बूढ़े आदमी को घूर रहा था, जो उसके लिए अपना जीवन बलिदान कर रहा था और उसकी मदद करने की सख्त इच्छा कर रहा था, लेकिन कुछ भी करने में असमर्थ था। अपने दांत भींचते हुए युवक ने ज्वालारंग के कवच का एक सेट निकाला, जो उसके शरीर के चारों ओर कसकर लिपटा हुआ था, जिससे वह और भी अधिक वीर और बहादुर दिखाई दे रहा था। एक ही दिशा में भागने से पहले उसने और देवेश ने एक दूसरे पर नज़र डाली। जुयू देवेश कराह उठा, काश वह अभी रुक पाता और इस आदमी का गला घोंटकर मार डालता। उस संक्षिप्त नज़र में जूयू ने भी देवेश की पहचान पहचान ली थी, लेकिन इस जीवन या मृत्यु संकट में उसके पास उसकी परवाह करने का समय नहीं था। निराश होकर जूयू ने अपने दिल के अंदर असहायता और क्रोध की भावनाओं को दबाते हुए बस अपनी मुट्ठियाँ भींच लीं और ठीक समय पर एक बार फिर पीछे मुड़कर देखा और देखा कि बूढ़े व्यक्ति की हड्डियाँ टूट गई थीं और फिर वह मुड़कर जितनी तेज़ी से भाग सकता था उतनी तेज़ी से भाग गया। ओरिजिन रिटर्निंग रियलम के बूढ़े व्यक्ति ने विनाशकारी हमले को केवल तीन सांसों के लिए विलंबित किया था। इससे पहले कि जिस अंतरिक्ष दरार को उसने जबरन खोला था वह नष्ट हो गई और घातक लहरें एक बार फिर बाहर की ओर फैल गईं। विनाश की ये ओवरलैपिंग लहरें तेज़ी से देवेश और जूयू के स्थान तक फैल गईं। देवेश को ऐसा महसूस हुआ जैसे उसे हज़ारों मुक्कों से मारा गया हो, उसकी त्वचा का एक एक हिस्सा फट गया था, जबकि उसके ज्ञान सागर में उथल पुथल मच गई थी, इससे पहले कि वह तेज़ी से बेहोश हो गया। हालाँकि बेहोश होने से ठीक पहले उसने देखा कि कवच का सेट और जुयू ने उनके नीचे जो कपड़े पहने थे, वे फट गए, जिससे एक सफ़ेद, निर्दोष शरीर दिखाई दे रहा था। उस पल देवेश की आँखें छलक आईं और उसने कसम खाई कि उसने कुछ अविश्वसनीय देखा है। उस पल में इस युवा की दो पेक्टोरल मांसपेशियाँ उसकी अपेक्षा से कुछ अलग दिखाई दीं। यह अजीब दृश्य वह आखिरी चीज़ थी जिसे देवेश ने अंधेरा होने से पहले देखा था। बर्फीले ठंडे मृत क्षेत्र के बीच हवा में एक वीरान सन्नाटा छा गया। पास का क्षुद्रग्रह सागर बह गया था और अब कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। विशाल Saint King grade high rank starship भी गायब हो गई थी, साथ ही सैकड़ों कृषक और इसमें ले जाने वाली सभी सामग्रियाँ भी गायब हो गई थीं।
यह ऐसा था मानो इनमें से कुछ भी कभी अस्तित्व में नहीं था, कोई निशान भी पीछे नहीं बचा था। चुपचाप देवेश की रक्तरंजित आकृति तारों भरे आकाश में तैरती रही। ऐसा लग रहा था मानो वह गहरी नींद में सो गया हो और यह बताने का कोई रास्ता नहीं था कि वह कब जागेगा। प्रकाश की सुनहरी किरणों ने उसके शरीर को ढक लिया क्योंकि दानव देवता गोल्डन ब्लड की पुनर्स्थापनात्मक शक्तियों ने एक बार फिर अपनी दुर्जेयता प्रदर्शित की, तेजी से उसकी क्षतिग्रस्त काया की मरम्मत की। उसकी उंगलियां अचानक हिल गईं और उसकी आंखें खुल गईं। एक स्तब्ध दृष्टि ने उसके चेहरे को ढक लिया और एक पल के लिए शून्य में घूरता रहा। उसके मरने से ठीक पहले का दृश्य उसकी आंखों के सामने घूम गया और हताश चीखें और दहाड़े उसके कानों में गूंजने लगीं, जिससे वह तुरंत होश में आ गया। हिलने की कोशिश करने पर देवेश को पता चला कि उसका शरीर पूरी तरह से अकड़ गया है। उसे ऐसा महसूस हुआ मानो उसकी सारी हड्डियां टूट गई हों और उसका शरीर घावों से भर गया हो। फिर से लेटकर उसने तुरंत अपनी दिव्य भावना से अपनी स्थिति का निरीक्षण किया। स्थिति काफी खराब थी, उनके शरीर पर कई गंभीर घाव थे और उनके कई मेरिडियन गंभीर रूप से क्षतिग्रस्त हो गए थे। देवेश अपने सेंट क्यूई को भी सुचारू रूप से प्रसारित नहीं कर सका, इसलिए उसकी वर्तमान ताकत उसकी अधिकतम क्षमता के आधे तक भी नहीं पहुंच पाई। यहां तक कि देवेश की जबरदस्त लचीलापन और उसके दानव भगवान गोल्डन ब्लड की अविश्वसनीय पुनर्स्थापना शक्ति के साथ भी अगर वह खुद को इन चोटों से पूरी तरह से ठीक करना चाहता है तो उसे कम से कम आधे महीने की आवश्यकता होगी। अपनी वर्तमान स्थिति स्पष्ट करने के बाद देवेश ने अपने डेमन मिस्टिक टोम से एक उपचारकारी सेंट पिल निकाली और उसे अपने मुंह में भर लिया। वहीं देवेश थोड़ा खुश होने से खुद को नहीं रोक सके। यदि यह पुराने ओरिजिन रिटर्निंग रियलम मास्टर के लिए नहीं होता, जो जू के साथ एक क्षण के लिए विनाशकारी लहर को कम कर रहा होता, तो उसकी वर्तमान चोटें कहीं अधिक गंभीर होती और उसके मरने की संभावना कम नहीं होती। यहां तक कि ओरिजिन रिटर्निंग रियलम के एक मास्टर की भी मृत्यु हो गई थी, उनके जैसे छोटे द्वितीय क्रम संत को क्या आशा थी? जूयू के बारे में क्या? क्या वह मर गया? कोमा में जाने से ठीक पहले देखे गए दृश्य को याद करते हुए देवेश की अभिव्यक्ति अजीब हो गई। उन्होंने इस पर ध्यान से विचार किया और पुष्टि की कि यह उनकी अपनी उलझन से पैदा हुआ कोई भ्रम नहीं है। स्टारफील्ड के प्रसिद्ध Hang Luo chamber of commerce third young master के पास स्पष्ट रूप से एक अविश्वसनीय रहस्य था। देवेश ने अपनी दिव्य अनुभूति जारी कर दी, लेकिन आसपास कोई जीवन आभा नहीं देखी। यदि उसकी मृत्यु नहीं हुई होती तो देवेश को अनुमान था कि जूयू की स्थिति भी उसके जैसी ही होगी। उसने गलती से दूसरे पक्ष का सबसे बड़ा रहस्य देख लिया था और इससे पहले भी जूयू ने उसे मारने का इरादा किया था, इसलिए अब देवेश को छोड़ना उसके लिए और भी असंभव था। देवेश पूरी तरह से जूयू को अपना दुश्मन मानता था। जूटोंग अपने साथ आए दूसरे व्यक्ति के बारे में याद करते हुए देवेश ने तुरंत डेमन मिस्टिक टोम से संचार प्रकार की कलाकृति निकाली और जूटोंग से संपर्क करने की कोशिश करते हुए उसमें अपनी दिव्य भावना डाली। हालांकि उसे निराशा हुई, चाहे उसने किसी भी तरह से पुकारा हो, देवेश को जूटोंग से कोई प्रतिक्रिया नहीं मिली। आपदा से पहले जूटोंग ने देवेश को भागने की चेतावनी देने के लिए इस संचार प्रकार की कलाकृति का उपयोग किया था, लेकिन अपनी बात पूरी करने से पहले ही उसे काट दिया गया था। ऐसा लगता है कि उस समय जूटोंग को पहले ही आपदा का सामना करना पड़ा था।
संचार प्रकार की कलाकृतियों को दूर रखने से पहले देवेश ने गहरी आह भरी। वह थोड़ा दुखी था कि जूटोंग गिर गया था। यह मॉन्स्टर रेस कल्टीवेटर उसके लिए अच्छा था। यदि शेनतू ने जूटोंग को देवेश के साथ नहीं भेजा होता तो वह इस आपदा में नहीं फंसता। उसकी किस्मत वाकई खराब थी। हालाँकि उस क्षुद्रग्रह सागर में ऐसा जाल किसने बिछाया? वे Heng Luo chamber of commerce starship को क्यों नष्ट करना चाहते थे? साथ ही किस प्रकार का जाल इतनी अपार विनाशकारी शक्ति में सक्षम था? क्या यह बदला लेने के लिए था? क्या यह एक हत्या थी? देवेश के पास जानने का कोई उपाय नहीं था। उसे केवल इतना याद था कि जिन रुई ने आपदा आने से पहले स्टार ब्रेकर स्पार्क्स के बारे में कुछ कहा था, लेकिन देवेश को पता नहीं था कि वह क्या था। देवेश ने गुप्त रूप से फैसला किया कि उसे इस मामले की सच्चाई का पता लगाने की जरूरत है, न केवल इसलिए कि वह लगभग मारा जा चुका था, बल्कि इसलिए भी क्योंकि उसे जूटोंग की मौत के लिए शेनतू को स्पष्टीकरण देने की जरूरत थी। देवेश के पीछे से एक हल्की सी आकर्षक शक्ति प्रकट हुई, जो उसके शरीर को नीचे की ओर खींच रही थी। देवेश ने बड़ी मुश्किल से अपना सिर घुमाया और पाया कि कुछ सौ किलोमीटर दूर एक छोटा सा डेड स्टार था। जिस शक्ति ने देवेश को पकड़ा था, वह इस मृत तारे द्वारा उत्पन्न गुरुत्वाकर्षण था। देवेश ने विरोध नहीं किया और डेड स्टार को उसे अंदर खींचने दिया। दो घंटे बाद जब देवेश इस डेड स्टार की सतह से टकराने ही वाला था, उसने अपनी आकृति को स्थिर करने के लिए धीरे धीरे मोटे तौर पर अपनी सेंट क्यूई को प्रसारित किया। इधर उधर देखने पर देवेश को लगा कि यह स्थान वास्तव में डेड स्टार वर्गीकरण का हकदार है। एक मोटी मौत क्यूई सुनसान सतह पर घूम रही थी, जिसमें कहीं भी जीवन शक्ति या जीवन का कोई निशान नहीं दिख रहा था, केवल कुछ बिखरे हुए क्रेटर और पहाड़ों ने परिदृश्य में विविधता जोड़ दी थी। इस समय देवेश एक विशाल गड्ढे के पास खड़ा था, उसके शरीर पर कपड़ों की एक भी पट्टी नहीं थी। पिछली घटना में उसके सारे कपड़े नष्ट हो गए थे। ठीक होने की इस छोटी सी अवधि के बाद देवेश को थोड़ा बेहतर महसूस हुआ और वह डेमन मिस्टिक टोम से कपड़ों का एक सेट निकालने ही वाला था कि अचानक उसकी अभिव्यक्ति बदल गई और उसने जल्दी से अपनी दिव्य भावना को मुक्त कर दिया। उसने अपने से कुछ ही दूरी पर एक और जीवन आभा देखी। देवेश की भौहें हल्की सी सिकुड़ गईं और उसने तुरंत जांच करने के लिए उड़ान भरने से पहले कपड़े पहनने की भी जहमत नहीं उठाई। जहां देवेश उतरा था वहां से एक हजार मीटर की दूरी पर एक और बड़ा गड्ढा था। वहां आश्चर्यजनक रूप से सुंदर शरीर और उजागर जेड सफेद त्वचा वाली एक महिला बैठी थी। गड्ढे में खड़े होकर उसने अपना माथा रगड़ा, धीरे धीरे उसे मसलते हुए अपने आसपास का निरीक्षण किया। देवेश की तरह हाल की आपदा के कारण वह कुछ हद तक सदमे में थी और तुरंत नहीं बता पा रही थी कि अभी क्या हुआ था। वहां खड़े होकर उसके बर्फसफेद नग्न रूप में बेहतरीन चीनी मिट्टी के बर्तन की तरह चमक दिखाई दे रही थी और उसकी जेड चोटियों की जोड़ी पहाड़ों जितनी ऊंची थी, लेकिन बादलों की तरह नरम थी। उसके खूबसूरत पैर लंबे और पतले थे और अपने आप में किसी भी आदमी का खून खौलाने के लिए काफी थे। उसके शरीर को ढकने वाले गहरे लाल खून के धब्बों ने उसकी छवि को खराब करने के लिए कुछ नहीं किया, बल्कि इसके कारण उसमें और भी अधिक प्रलोभन की भावना प्रकट हुई। वह इस समय बहुत दर्द में थी और जब भी वह हिलने की कोशिश करती तो उसके होठों से कराह निकल जाती, जो स्वर्ग और पृथ्वी के बीच सबसे आकर्षक संगीत की तरह गूंजती।
शांत होकर और इसके बारे में सोचते हुए वह धीरे धीरे अपनी स्थिति को समझने लगी और उसे पहले जो हुआ था उसे याद आया। उसकी खूबसूरत आँखें हल्के से कांपने लगीं और उनकी गहराइयों में एक मोटा जानलेवा इरादा चमक उठा, जिससे उसका कोमल शरीर अनजाने में कांपने लगा। अपने दांतों को कसकर पीसते हुए उसने एक गहरी सांस ली, उसकी भरी हुई छाती मंत्रमुग्ध कर देने वाली मुद्रा में ऊपर नीचे हो रही थी और अपने उतार चढ़ाव वाले मूड को शांत करने की कोशिश कर रही थी। उसने जल्दी से अपनी स्पेस रिंग को थपथपाया और एक सुगंधित उपचार गोली निकाली, उसे अपनी चोटों को ठीक करने और अपनी ताकत वापस पाने में मदद करने के लिए उसे अपने मुँह में डाल लिया। फिर उसने खूबसूरत लेस पैटर्न से सजी और अपनी स्पेस रिंग की बेहतरीन सामग्री से बने खूबसूरत बर्फसफेद अंडरवियर की एक जोड़ी निकाली। उसने अपना पैर उठाया और आधा झुक गई, कुछ भी सोचने से पहले अपने कपड़े पहनने के लिए तैयार हो गई। लेकिन तभी उसके सिर के ऊपर से अचानक एक आवाज़ गूंजी और चट्टान के कुछ टुकड़े तेज़ी से उसकी आँखों के सामने गिरे। जब उसने यह हलचल सुनी तो उसका सुंदर चेहरा मदद नहीं कर सका, लेकिन उसका रंग फीका पड़ गया और उसने तेज़ी से ऊपर की ओर देखा। वहाँ उसने एक आदमी को देखा जो किसी अज्ञात बिंदु पर आ गया था और उस गड्ढे के शीर्ष पर खड़ा था जिसमें वह खड़ी थी। उसकी दृष्टि उग्र थी और उसने अपनी तेज नज़रों को छिपाने का कोई प्रयास नहीं किया जो वह उसके सबसे अंतरंग और गुप्त स्थानों की ओर निर्देशित कर रहा था। उसकी हर बात उसकी आँखों में अंकित हो रही थी। उसे तुरंत इस आदमी का चेहरा याद आ गया। यह वही था जो कुछ समय पहले पहाड़ी घाटी से गुजरा था और उसे वह लेन देन छोड़ने के लिए मजबूर किया था। यह वही था जिसकी तलाश में उसने दो महीने बिताए थे और खोजने के लिए दो हज़ार लोगों को मार डाला था। यह वही था जो उस समय उसके साथ भाग गया था जब जिस स्टारशिप पर वे सवार थे वह नष्ट हो गई थी। उसका पूरा शरीर भी बिल्कुल नग्न था। उसकी ठोस, शक्तिशाली मांसपेशियाँ उजागर थीं और उसकी मर्दानगी का प्रतीक एक हाथी की लंबी सूंड की तरह पूरी तरह से प्रदर्शित था। उसकी नाजुक आँखों को धूमिल कर रहा था और हमेशा के लिए उसकी छवि को उसकी मासूम आत्मा में उकेर रहा था। तब उसे एहसास हुआ कि उसने भी कुछ नहीं पहना है और इस समय वह आधी झुकी हुई थी। उसकी जुड़वा चोटियाँ एक साथ कसकर चिपकी हुई थीं, जबकि उसने हल्के से उठाया और अपने एक पैर को उसकी दिशा में बढ़ा दिया। ऐसा लगता था मानो वह एक आकर्षक महिला थी जो अपने प्रेमी को खुश करने के लिए सक्रिय रूप से अपनी सुंदर आकृति का प्रदर्शन कर रही थी। उसका क्रोध और क्रोध अभूतपूर्व ऊंचाइयों पर पहुँच गया। आप ढूंढ रहे हैं। उसने चिल्लाने की कोशिश की, लेकिन इससे पहले कि वह अपनी बात पूरी कर पाती, उसका चेहरा पीला पड़ गया और वह ज़ोर ज़ोर से खांसने लगी। उसका पतला, कोमल मुँह लाल खून से भर गया। उसका नाजुक हाथ उसकी छाती को ढकने के लिए बढ़ रहा था जब वह लड़खड़ा रही थी पीछे की ओर। उसकी चोटें देवेश की तुलना में कहीं अधिक गंभीर थीं। उसके पाँच आंत और छह अंग बुरी तरह क्षतिग्रस्त थे और हालाँकि उसके लाल लौ कवच ने उसकी त्वचा को कई श्रृंखला की चोटों से बचाने में कामयाबी हासिल की थी, लेकिन उसकी आंतरिक चोटें अत्यधिक भयानक थीं।
मौत जब उसने देवेश की ओर देखा तो उसने आखिरी शब्द भी कहा, अपने दांत पीसते हुए वह उसका खून पी सकती थी और उसके मांस का आनंद ले सकती थी। किसी भी पुरुष ने कभी उसके शरीर को इस तरह से नहीं देखा था और कुछ चुनिंदा लोगों के अलावा कोई भी उसकी गुप्त पहचान के बारे में नहीं जानता था। फिर भी अब उसने वास्तव में किसी के सामने सब कुछ उजागर कर दिया था। उसका पूरा शरीर उसकी लंपट आँखों के सामने प्रदर्शित हो गया था। ऊपर वह यह महसूस करने से खुद को नहीं रोक सकी जैसे कि उसकी निंदा की जा रही है। युवा मास्टर जूयू देवेश मुस्कुराया, उसके चेहरे पर एक अर्थपूर्ण मुस्कान दिखाई दे रही थी, उसे अपनी नग्नता की जरा भी परवाह नहीं थी। न केवल उसने खुद को ढकने की कोशिश नहीं की, बल्कि उसने एक कदम आगे बढ़ाया, जिससे उसकी आकृति और भी अधिक स्पष्ट रूप से दिखाई दे रही थी। वह चलते हुए बातें कर रहा था। मुझे उम्मीद नहीं थी कि यंग मास्टर जूयू वास्तव में एक महिला थी, यह है सचमुच एक शानदार कहानी है। गड्ढे के तल पर खड़ी महिला सत्तर या अस्सी प्रतिशत जूयू के समान थी, जिसे देवेश ने पहले देखा था, लेकिन अब अंतर ने जूयू को एक आश्चर्यजनक सुंदर महिला के रूप में पुनर्जन्म दिया था। उसकी खूबसूरती को शब्दों में बयां करना मुश्किल है, उसके लुक से लेकर उसके शरीर तक। सब कुछ बिना किसी दाग धब्बे के पूर्णता का प्रतीक था। यह ऐसा था मानो स्वर्ग ने स्वयं अपना सारा आशीर्वाद उस पर केंद्रित कर दिया हो, जिससे जो कोई भी उस पर नजर रखता है, वह एक ऐसे आकर्षण में पड़ जाता है, जिससे वे खुद को कभी भी मुक्त नहीं कर पाएंगे। उसकी खूबसूरत आंखें भी बिल्कुल साफ थीं, इतनी कि अगर कोई उन्हें घूरे तो उन्हें ऐसा लगेगा जैसे उनकी आत्मा उनके शरीर से खींची जा रही है, उनकी स्वतंत्र इच्छा की भावना को चकनाचूर कर रही है और उन्हें अपना पूरा अस्तित्व समर्पित करने के लिए तैयार कर रही है। उसकी हर इच्छा की सेवा करना। जब देवेश पहली बार यहाँ आया था और उसकी नज़र उस पर पड़ी तो उसे ऐसा लगा जैसे उसके शरीर पर बिजली गिर गई हो और उसके दिल में एक गहरा नशा तेजी से भर गया। उस पल उसने चाहा कि समय और स्थान स्थिर हो जाए ताकि वह उसके कपड़े पहनने के लिए झुकने के इस दृश्य को हमेशा देख सके। उसका पूरा अस्तित्व सबसे खूबसूरत सपनों की तरह था, जो किसी की आत्मा को भ्रमित कर देता था और उन्हें इच्छा कराता था कि वे कभी न जागें। देवेश एक घुमक्कड़ था और अपनी यात्रा के दौरान उसने कई अलग अलग महिलाओं को देखा था, उनमें से कई असाधारण सुंदरता की मालिक थीं, लेकिन जब ध्यान से उनकी तुलना की गई तो कोई भी उस ऊंचाई तक नहीं पहुंच सका, जिस ऊंचाई तक यह महिला उससे पहले पहुंची थी। कोई भी उसके जितना संपूर्ण नहीं था। यहां तक कि सुयान और छोटी वरिष्ठ बहन भी उससे कमतर थीं। उनके जैसी महिला को केवल चमत्कार ही कहा जा सकता है। यह मानव जाति के लिए स्वर्ग का अनुग्रहपूर्ण उपहार था। वह स्पष्ट रूप से वैसी ही थी जैसी वह थी, आपदा से घायल हो गई और फिर इस मृत तारे के गुरुत्वाकर्षण द्वारा खींची गई, जिससे उसे यहाँ उतरने के लिए मजबूर होना पड़ा। इसके अलावा उसे बहुत पहले नहीं जागना चाहिए था, अन्यथा ऐसा कोई रास्ता नहीं था कि वह अपने कपड़े न पहनती। उसने यह सुनिश्चित करने के लिए कि उसका रहस्य कभी लीक न हो, 2000 निर्दोष लोगों की हत्या कर दी थी। देवेश चाहे या न चाहे, वह उसकी दुश्मन बन गई थी।
लेकिन इस समय देवेश निश्चित नहीं था कि उसे तुरंत उस पर हमला करना चाहिए या एक कदम पीछे हटना चाहिए। आखिरकार यह व्यक्ति अभी भी शेनतू से संबंधित था, वह शेनतू की बहन थी। इसके अलावा देवेश उसके खिलाफ कार्रवाई करने में थोड़ा अनिच्छुक था। उसे गुप्त रूप से लग रहा था कि इतनी खूबसूरत महिला को धमकाना कुछ ऐसा नहीं है जो उसे करना चाहिए। हालाँकि इस विचार ने उसकी सतर्कता को और भी अधिक बढ़ा दिया और उसने जूयू की प्राकृतिक आभा का विरोध करने के लिए तुरंत अपने दिमाग को स्थिर कर लिया। जूयू ने किसी भी प्रकार की प्रलोभन तकनीक का उपयोग नहीं किया था और उसके फैसले को प्रभावित करने के लिए किसी भी प्रकार की गुप्त तकनीक या कौशल का उपयोग नहीं किया था। वह बस वहाँ खड़ी थी, अपनी घृणा और जानलेवा इरादे को छुपाए बिना उसे नाराजगी से घूर रही थी। हालाँकि उसकी उपस्थिति ही देवेश के दिल को खींच रही थी, जिससे वह उसे संजोने और उसकी रक्षा करने की इच्छा कर रहा था। इतनी डरपोक औरत, देवेश चुपचाप अपने आप से चिल्लाया। देवेश स्पष्ट रूप से जानता था कि उसके मन में उसके प्रति गलत इरादे थे और वह उसे बेरहमी से मारने के लिए इंतजार नहीं कर सकता था, फिर भी वह तुरंत उस पर हमला करने के लिए खुद को तैयार नहीं कर सका। ऐसी चुंबकत्व में सक्षम महिला का देवेश ने पहले कभी सामना नहीं किया था। आप क्या करना चाहते हैं? जूयू को पता था कि उसकी वर्तमान स्थिति भयावह थी, इसलिए उसने देवेश के साथ परेशानी मोल लेने में जल्दबाजी नहीं की। हालाँकि उसने अपनी बची खुची ताकत का उपयोग करते हुए अपने अधिक संवेदनशील हिस्सों को ढकने के लिए अपने चारों ओर एक साथ रंगीन प्रकाश स्क्रीन जारी कर दी, ताकि देवेश को उसे घूरने का मौका न मिले। हालाँकि संभवतः इसलिए क्योंकि वह अपनी समझ से कमजोर थी, यह सात रंगों वाली प्रकाश फिल्म बहुत मजबूत नहीं थी और इसने उसके फिगर को पूरी तरह से बाधित करने के बजाय केवल उसके शरीर पर एक पारभासी आवरण जोड़ दिया। वह अचानक और भी अधिक आकर्षक हो गई। इस तरह का आकर्षक दृश्य देवेश के दिमाग में बेरहमी से घर कर गया, जिससे उस पर तीव्र दृश्य प्रभाव पड़ा। जब वह पूरी तरह नग्न थी, उसकी तुलना में उसका वर्तमान स्वरूप और भी अधिक आकर्षक था। जुलू का चेहरा और भी बदसूरत हो गया। उसकी शर्मिंदगी और शर्मिंदगी उस स्तर पर पहुँच गई जिसकी उसने पहले कभी कल्पना भी नहीं की थी। इन सभी ने आखिरकार उसके तर्क के आखिरी धागे को तोड़ दिया और उसने सात रंगीन रोशनी को अपनी मुट्ठी में इकट्ठा किया और बेरहमी से देवेश की ओर छलांग लगा दी जबकि वह शांत था। नींद में जुलू सीधे देवेश के पास पहुँची और अपनी नाजुक मुट्ठी उसकी ओर उछालते हुए भेजी। यह मुक्का अद्भुत ऊर्जा के उतार चढ़ाव से भरा हुआ था जो सीधे देवेश के दिल पर लगा। उसे इस आदमी को मारना था जिसने उसके सुंदर शरीर को अपनी अश्लील आँखों से अपवित्र कर दिया था और अपने जीवन के सबसे बड़े रहस्य की रक्षा करनी थी। इस जानलेवा इरादे का सामना करते हुए देवेश उदासीन रहा। उसकी बेशर्म नजर जूयू के शरीर पर घूमती रही। उसकी भव्य चोटियों के ऊपर दो नाजुक चेरी पर ध्यान केंद्रित किया। फिर उसके दोनों पैरों के बीच बढ़िया घास का मैदान, उसकी सभी विशेषताएँ एक जैसी हो गई महान भंवर जिसने उसके दिल को चूस लिया, जिससे वह खुद को बाहर निकालने में असमर्थ हो गया। जुयू के सुंदर चेहरे पर पूरी तरह से तिरस्कार और घृणा का भाव झलक रहा था क्योंकि उसने अपनी मुट्ठी में और भी अधिक शक्ति जमा कर ली थी। हाँ, उसकी सफेद मुट्ठी सीधे देवेश की छाती पर लगी। एक भयंकर शक्ति सीधे उसके मूल में घुस गई, उसके पांच आंत और छह अंगों को चकनाचूर कर दिया, जिससे वह खूनी कोहरे में डूब गया। या कम से कम जूयू को यही होने की उम्मीद थी। हालाँकि प्रभाव के क्षण में उसने देवेश के चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कान देखी, क्योंकि उसने तेजी से अपनी बाहें फैलाईं और सीधे उसे पकड़ लिया।
जैसे ही उसकी चीख निकली, जुयू का चेहरा पीला पड़ गया। उसने महसूस किया कि उसकी पूरी चोटियाँ एक मज़बूत मांसल छाती के सामने दब गई हैं, बिजली के झटके की तरह अद्भुत मात्रा में गर्मी के रूप में विकृत हो गई है, जिससे उसका कोमल शरीर कांपने लगा है और उसके विचारों में घबराहट होने लगी है, जिससे उसके लिए सांस लेना भी मुश्किल हो गया है। सामान्य रूप से उसने देवेश को धक्का देने के लिए अपने हाथ उठाए, लेकिन वह अपनी ताकत नहीं जुटा पा रही थी। अभी कुछ देर पहले उसने जो मुक्का मारा था, उसने उसे पूरी तरह सूखे तेल के दीपक में बदल दिया था। उसने खुद को उसकी पकड़ से छुड़ाने की कोशिश में अपने शरीर को लगातार मरोड़ते हुए देवेश के कंधे पर अपनी मुट्ठियाँ मारी, लेकिन इससे न केवल उसका उद्देश्य पूरा नहीं हुआ, बल्कि इसके बजाय दो प्रेमियों की चंचल छेड़खानी जैसी एक मनोरंजक तस्वीर बन गई। हिलना मत, देवेश धीरे से चिल्लाया और धमकी देते समय उसकी आँखों में अशुभ रोशनी चमक उठी। लेकिन जुलू ने स्पष्ट रूप से उसकी चेतावनी को पूरी तरह से नजरअंदाज कर दिया और देवेश को एक बेशर्म कमीने, गुंडे, बदमाश और जानवर के रूप में घूंसा मारना और कोसना जारी रखा, जबकि वह और भी अधिक संघर्ष कर रही थी। आओ। देवेश की अभिव्यक्ति अचानक अजीब हो गई क्योंकि उसके गले से एक अजीब सी आवाज निकली, उसके चेहरे पर परमानंद की झलक दिखाई देने लगी। इस सभी तीव्र रगड़ और घुमाव के कारण देवेश को जूयू के आश्चर्यजनक रूप से कोमल शरीर और उसकी जेड चोटियों की अकल्पनीय लोच के बारे में गहरी समझ प्राप्त हुई। देवेश की निगाहें आग से भर गईं और वह अपने दिल में उमड़ रही मौलिक इच्छाओं को रोकने में लगभग असमर्थ था। उसका शरीर पहले से ही उनके सामने आत्मसमर्पण कर रहा था और ऐसी स्थिति में एक आदमी की स्वाभाविक प्रतिक्रिया प्रदर्शित कर रहा था। आप जुलू का चेहरा कागज की तरह पीला पड़ गया जब उसने महसूस किया कि एक बड़ा राक्षस तेजी से उसके पैरों के बीच से उठ रहा है। उसका सिर स्टील की तरह कठोर और लावा की तरह गर्म है, जो आक्रामक रूप से उसके सबसे कीमती खजाने की ओर अपना रास्ता बना रहा है। क्रेटर के अंदर देवेश और जूयू ने एक दूसरे का बहुत करीब से सामना किया। उनमें से प्रत्येक एक दूसरे की त्वचा की गर्मी को महसूस करने और दूसरे की सांसों की खुशबू को सूंघने में सक्षम थे। देवेश ने उसे कसकर गले लगा लिया, अपनी बाहों में जितनी ताकत लगा सकता था डाल दी, मानो वह उसके कोमल शरीर को दो टुकड़ों में तोड़ देना चाहता हो। जुलू का सुंदर चेहरा पीला पड़ गया, उबलता हुआ गर्म ड्रैगन जो उसके पैरों पर चढ़ रहा था और उसके दिल को अस्तव्यस्त कर रहा था। उसे तुरंत एहसास हुआ कि क्या हो रहा था और वह कांपने से खुद को नहीं रोक सकी। उसकी खूबसूरत आंखों में डर और घबराहट भरी हुई थी क्योंकि उसने अनजाने में अपने पैरों को जितना संभव हो सके कसकर एक साथ जकड़ लिया था। इस राक्षस को उसकी मासूमियत पर और अतिक्रमण करने से रोकने की कोशिश कर रही थी। हालांकि उनके प्रयासों ने देवेश को और अधिक उत्साहित किया। जुयू के खूबसूरत पैर रेशम की तरह चिकने और बादलों की तरह मुलायम थे, इसलिए देवेश के छोटे भाई के चारों ओर उसे कसकर पकड़ने से उसे अकल्पनीय खुशी और आराम मिला, जिससे उसका जानलेवा इरादा क्षण भर के लिए रुक गया। मैं मैं तुम्हें मार डालूंगा। जूयू को पहले कभी इतना अपमान नहीं सहना पड़ा था और वह जोर जोर से चिल्लाने लगी। इस समय उसके पास अब हैंग लो चैम्बर ऑफ कॉमर्स के तीसरे युवा मास्टर के शांत और सौम्य आचरण नहीं थे और इसके बजाय वह एक पागल महिला में तब्दील हो गई थी जो ताकत जुटा रही थी। पूरे अधिकार के साथ उसे अब देवेश की ओर दोहरा थप्पड़ नहीं लगाना चाहिए था। चेहरा जैसे ही वे आगे बढ़े, उसकी हथेलियों पर सात रंगीन प्रकाश की किरणें पड़ गईं।
पेंग पेंग। देवेश को ऐसा लगा जैसे उस पर बिजली गिरी हो और उसका शरीर कांप उठा। उसके मुंह से सुनहरे खून का कोहरा निकल रहा था जो जूयू के चेहरे और शरीर को ढक रहा था। उसकी वर्तमान स्थिति उससे बमुश्किल बेहतर थी। इससे पहले कि वह जूयू को स्थिर कर पाता, उसे उससे एक जोरदार झटका लगा था और अब उसने अपने चेहरे पर दो और जोरदार थप्पड़ मारे थे। देवेश पहले से ही अपनी उड़ान के अंत में एक तीर बन चुका था और उसकी आभा जल्दी ही खराब हो गई थी। इन दोनों हथेलियों की मदद से देवेश की सारी चोटें एक बार फिर से गंभीर हो गईं। जुयू पूरी तरह से जंगली हो गई थी। वह देवेश के शरीर को लात मार रही थी, खरोंच रही थी और जैसे भी संभव हो उसे बाहर निकाल रही थी, यहाँ तक कि अपना मुंह खोल रही थी और अपने दांतों को उसके कंधों और छाती में गड़ा रही थी, अपनी पूरी ताकत से संघर्ष कर रही थी, उसके साथ नष्ट होने की इच्छा दिखा रही थी। जुयू कम से कम दूसरे दर्जे की संत राजा थी और हालांकि वह अपनी चोटों के कारण अभी अपनी पूरी ताकत का तीस प्रतिशत भी उपयोग नहीं कर पा रही थी, देवेश के लिए उसके संपूर्ण प्रतिरोध को सहना मुश्किल था। देखते ही देखते उसका शरीर ताजे खूनी घावों और दांतों के निशानों से भर गया। आप मौत को अदालत में पेश करते हैं, देवेश जरा भी पीछे न हटते हुए सीधे जूयू के सुंदर चेहरे पर अपना मुक्का मारने से पहले चिल्लाया। इस मुक्के ने तुरंत जूयू के सिर को बगल में गिरा दिया और उसका गाल सूज गया। शेष बल के कारण वह और देवेश दोनों जमीन पर गिर पड़े। हालांकि उनके उतरने से पहले देवेश ने उसके शरीर को इधर उधर घुमाया और उसे अपने से दूर होने के लिए मजबूर किया। उसकी दोनों बाहें अभी भी उसे कसकर पकड़ रही थीं, जिससे यह सुनिश्चित हो गया कि वह उसे और अधिक खरोंच या काट न सके। जुयू ने संघर्ष किया और जमकर विरोध किया, आत्मसमर्पण करने से इनकार कर दिया, अपने शरीर के हर हिस्से को देवेश के खिलाफ हमला करने के लिए एक हथियार में बदल दिया क्योंकि वह उसके चंगुल से भागने की सख्त कोशिश कर रही थी। होंग होंग होंग। यह जोड़ा इस अनाम डेढ़ स्टार के क्रेटर में इधर उधर घूम रहा था। उनकी मुट्ठियां और पैर एक दूसरे की ओर टकरा रहे थे, ऐसे लड़ रहे थे मानो वे सबसे ज्यादा नफरत करने वाले खून के दुश्मन हों। हर जगह धूल उड़ रही थी और कभी कभी प्रकाश का विस्फोट दिखाई देता था। हालांकि वे दोनों धीरे धीरे कमजोर होते गए, अंततः कोई भी हिल नहीं सका। जब वे दोनों किसी गड्ढे में लेटे हुए थे तो तेज घरघराहट वाली सांसें आ रही थीं। जुयू देवेश के ऊपर लेटी हुई थी, उसकी पीठ देवेश की ओर थी। वे दोनों ठंडे और अंधेरे तारों वाले आकाश को घूर रहे थे। किसी बिंदु पर देवेश के दोनों हाथ जुयू की दो महान चोटियों पर टिक गए थे और लोच की एक अद्भुत भावना उसकी हथेलियों में संचारित हो गई थी, जिससे उसका निराश ड्रैगन एक बार फिर स्वर्ग की ओर उठ गया था। जब जुयू खुद को एक पुरुष के रूप में प्रच्छन्न कर रही थी तो देवेश स्पष्ट रूप से यह नहीं बता सका कि उसकी संपत्ति कितनी समृद्ध थी, लेकिन अपने हाथों में उसकी जेड चोटियों को मजबूती से पकड़ने के बाद देवेश बता सकता था कि इस महिला के पास प्रचुर पूंजी थी। देवेश की हथेलियां किसी भी तरह से छोटी नहीं थीं, लेकिन फिर भी वह उसे पूरी तरह से अपने हाथ में नहीं ले सका। छोटी और नाजुक चेरी देवेश की हथेलियों पर रगड़ी गई, जिससे उसकी आश्चर्यजनक रूप से नरम और लोचदार चोटियों में बनावट जुड़ गई।
देवेश उन्हें बेरहमी से निचोड़ने के लिए अपनी पकड़ की ताकत बढ़ाने से खुद को नहीं रोक सका। जुयू के गले से एक आकर्षक नोट फैल गया क्योंकि उसका सिर थोड़ा पीछे की ओर झुका हुआ था, जैसे कि इस तरह से चुटकी काटना असुविधाजनक था, लेकिन उससे भी अधिक शर्मनाक था। देवेश ने उसकी आपत्तियों की परवाह नहीं की और इसके बजाय उसकी चिकनी त्वचा और भरे हुए नितंबों के एहसास से आनंदित हुआ। हालाँकि जूयू के शरीर पर कई निशान थे और उस पर बहुत सारा ताज़ा खून था, फिर भी उसकी त्वचा एक नवजात शिशु की तरह सफ़ेद और कोमल थी। जैसे ही वे इधर उधर गिरे, देवेश ने उसके निचले चंद्रमाओं के आकर्षण को पूरी तरह से अनुभव कर लिया था जो लगातार उसके भाले को छू रहे थे और उसे निचोड़ रहे थे, जिससे देवेश के शरीर में एक ज्वाला प्रज्वलित हो रही थी जिसे बुझाना उसके लिए मुश्किल हो रहा था। उसका ड्रैगन अभी भी उसकी अच्छी तरह से गोल घाटी के बीच मजबूती से फंसा हुआ था और ऐसा लग रहा था कि देवेश को बस थोड़ा सा हिलना था और वह उसकी रक्षा की आखिरी पंक्ति को तोड़ सकता था और उस पर अपना झंडा गाड़ सकता था। वे दोनों थक चुके थे और केवल इस अस्पष्ट और अजीब मुद्रा को ही बनाए रख सकते थे। गर्म तरल की एक बूंद अचानक देवेश की बाह पर गिरी और जूयू की हल्की सी फुसफुसाहट की आवाज़ उसके कानों में गूंज उठी। मुझे मत बताओ कि तुम। देवेश अवाक रह गया। जीवन या मृत्यु के इस संघर्ष के दौरान यह महिला वास्तव में फूट फूट कर रोने लगी। हालाँकि इससे भी बुरी बात यह है कि देवेश यह नहीं बता सके कि क्या वे असली थे या बस एक चाल थी। जब मैं बच्ची थी तब से लेकर अब तक किसी ने भी मेरे साथ इस तरह का व्यवहार नहीं किया। यहाँ तक कि जो कुछ लोग मेरा असली लिंग जानते हैं, वे भी कभी मेरे साथ इतना अभद्र व्यवहार करने की हिम्मत नहीं करेंगे। मैं तुम्हें याद रखूँगा, मैं तुम्हें इसकी कीमत ज़रूर चुकाऊँगा। इसके लिए जूयू ने दांत भींचते हुए कहा। इससे गुजरने के बाद इसे फिर से कहें, देवेश ने हंसते हुए कहा, जब मैं खुद को ठीक कर लूँगा तो सबसे पहले मैं तुम्हें मार डालूँगा। आगे बढ़ो और प्रयास करो, जूयू ने अवज्ञाकारी रहते हुए देवेश पर चिल्लाते हुए कहा, आपकी वर्तमान स्थिति भयानक है और आपके आने से पहले मैंने सिर्फ़ एक saint king grade high rank healing गोली ली थी। जल्द ही मेरे पास आपके बुरे चंगुल से बचने के लिए पर्याप्त ताकत होगी, जब वह समय आएगा तो हम देखेंगे कि हम में से कौन मरेगा। अब सिसकते हुए नहीं, जूयू ने वास्तव में उपहास किया, आप निश्चिंत हो सकते हैं, मैं तुम्हें आसानी से मरने नहीं दूँगा, मैं तुम्हें दुनिया की सबसे क्रूर यातना का स्वाद चखने दूँगा क्योंकि मैं धीरे धीरे तुम्हें मार डालूँगा। जवाब में देवेश ने हल्के से उसके नाजुक कान के निचले हिस्से पर वार किया, जिससे जुलू का चेहरा लाल हो गया और उसका कोमल शरीर कांपने लगा क्योंकि देवेश द्वारा उसे और अधिक अपमानित करने का डर उसके भीतर फिर से जाग उठा। फिर हमें देखना होगा कि कौन पहले ठीक हो सकता है, देवेश ने आत्मविश्वास से घोषणा की, मानो वह पहले ही जीत चुका हो। जब बात पुनर्स्थापना क्षमता की आई तो देवेश को किसी से डर नहीं लगा। हालाँकि जूयू ने एक saint king grade high rank गोली ली थी, लेकिन उसके पास उसका दानव भगवान गोल्डन ब्लड था। जूयू द्वारा उसे पहुंचाए गए मामूली घाव और काटने पहले से ही ठीक होने लगे थे और उसके शरीर के पाँच आंत और छह अंग पहले से ही ठीक होने लगे थे। वे दोनों अब बात नहीं कर रहे थे और बस एक साथ लेटे हुए थे, त्वचा को छूते हुए, जैसे कि वे दोनों सबसे अंतरंग साथी थे जो एक पल की गर्मजोशी और शांति का आनंद ले रहे थे। हालाँकि इस वसंत दृश्य के नीचे एक ठंडा और शक्तिशाली जानलेवा इरादा था। अचानक सात रंगों की रोशनी फूट पड़ी और देवेश ने गुर्राना शुरू कर दिया। उसके चेहरे पर दांत पीसते हुए भाव डूब रहे थे, फूहड़, तुम वास्तव में बहुत कपटी हो।
हाँ, जूयू ने मुस्कुराते हुए कहा, आप जैसे लोगों के साथ व्यवहार करते समय भयावह व्यवहार न करने का क्या कारण है? जल्दी करो और मुझे छोड़ दो, नहीं तो मैं तुम्हारे दांतियान को चकनाचूर कर दूंगा और तुम्हारी खेती बर्बाद कर दूंगा और तुम्हें जीवन भर के लिए अपंग बना दूंगा। उसके एक हरे हाथ ने चुपचाप देवेश की पसलियों को छेद दिया था और अब उसके तंग पेट की मांसपेशियों में घुस गया था। उसकी उंगलियों पर सात रंग की ऊर्जा का एक तेज ब्लेड था जो देवेश के दांतियन पर आक्रमण करने और उसकी ताकत के स्रोत को नष्ट करने की प्रतीक्षा कर रहा था। देवेश को पता ही नहीं चला कि उसने इस शक्ति का अंश कब समेट लिया था, शायद वह इसे शुरू से ही छुपाती रही थी। आखिरकार उसे समझ आ गया कि यह महिला अन्य महिलाओं से कितनी अलग थी। भले ही वह उसे इस हद तक दबाने में कामयाब हो गया हो, फिर भी वह झुकती नहीं और स्थिति को उलटने के लिए किसी भी संभावित अवसर का लाभ नहीं उठाती। मुझे छोड़ोगे या नहीं? मैं तुम्हें विचार करने के लिए तीन सांसें दूंगा। तीन सांसों के बाद तुम, अरे तुम क्या कर रहे हो? जूयू का शांत और आत्मविश्वासपूर्ण स्वर अचानक अव्यवस्थित हो गया क्योंकि उसका चेहरा पीला पड़ गया और उसने घबराहट से चिल्लाते हुए कहा, रुको, रुक जाओ, दोबारा हिलने की हिम्मत मत करना। उसकी धमकियों को नजरअंदाज करते हुए देवेश पीछे नहीं हटा और आगे बढ़ा, अपने शरीर को आगे बढ़ाया, जिससे जूयू के छोटे से हाथ को उसके पेट में गहराई तक जाने का मौका मिला और उसने धीरे धीरे अपने ड्रैगन और जूयू की गुफा के बीच की आखिरी दूरी को भी बंद कर दिया। देवेश ने रुकने से पहले अपने भाले की नोक को उसके निशान तक छुआ। जूयू के विचारों में एक बार फिर उथल पुथल मच गई और एक पल के लिए वह प्रतिक्रिया देने में बहुत व्याकुल हो गई। देवेश ने अपने डेंटियन पर आने वाले संकट को नजरअंदाज कर दिया और अपनी कमर में और अधिक ताकत लगा दी और अपनी जीभ को फैलाकर जूयू के नाजुक कान को चाटा। कमीने, जूयू चिल्लाई, उसका कोमल शरीर अब अनियंत्रित रूप से कांप रहा था। जितना चाहो चिल्लाओ और चिल्लाओ, एक कहावत है कि एक खूबसूरत फूल के नीचे मरना एक योग्य मृत्यु है। भले ही तुम मेरे दांतियन को बर्बाद कर दो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आगे बढ़ो और कोशिश करो, मैं तुरंत तुम्हारी बेगुनाही का दावा अपने लिए कर लूंगा। देवेश मंद मंद मुस्कुराया, मैं एक अकेला पथिक हूँ, अगर मैं गायब हो जाऊं तो किसी को परवाह नहीं होगी। मेरी स्थिति की तुलना यंग मास्टर जू यू से नहीं की जा सकती। अरे बस तब तक इंतजार करें जब तक आपकी शादी न हो जाए और आपके नए पति को पता चले कि आपका शरीर शुद्ध नहीं है। मुझे यकीन है कि यह देखने के लिए एक शानदार शो होगा। मेरे जैसा छोटा आदमी तुम्हारे जैसी औरत को अपने पास रखने में सक्षम है, भले ही मुझे अपनी जान भी देनी पड़े, यह इसके लायक होगा। पागल, पागल आदमी, आप पागल हैं। जूयू का खूबसूरत चेहरा घबराहट से भर गया। वह वास्तव में डर गई थी कि देवेश अपनी धमकी पर अमल करेगा और अपने पैरों के बीच कठोर विदेशी शरीर को महसूस करते हुए वह जानती थी कि उसकी सावधानीपूर्वक बनाई गई सभी गणनाएं और योजनाएं पूरी तरह से ध्वस्त हो गई थीं। यह आदमी गैलेक्सी रिज के किसी भी डाकू से अधिक क्रूर और परित्यक्त लेयर के किसी भी डाकू से अधिक भयावह था। मैं कैसे पागल हूँ? हमारी स्थिति पहले ही उस बिंदु पर पहुंच चुकी है जहां या तो तुम मरो या मैं नष्ट हो जाऊं। चूंकि यहां से आगे कोई और रास्ता नहीं है, मैं मरने से पहले आपके स्वाद का आनंद ले सकता हूं, फिर इसे फिर से चखने के लिए अंडरवर्ल्ड में प्रतीक्षा करूंगा। इतना कहते हुए देवेश ने अपनी कमर में और ताकत लगाई और धीरे से लेकिन निश्चित रूप से अपने कूल्हों को आगे की ओर झुकाया। उसने अपने जीवन की जरा भी परवाह न करते हुए वास्तव में एक सुंदर फूल के नीचे मरने की इच्छा रखने वाले व्यवहार का प्रदर्शन किया।
एक पल इंतजार करें, जूयू ने अपने कोमल शरीर को तनावग्रस्त करते हुए यथासंभव शांत स्वर में बोलते हुए आगे बढ़ने की कोशिश की, क्या हम इस बारे में बात नहीं कर सकते? बात करना, देवेश ने अपना आक्रामक आरोप रोक दिया और बड़ी दिलचस्पी से कहा, इसमें बात करने की क्या बात है? वास्तव में आपके और मेरे बीच कोई बड़ी नफरत नहीं है, तो क्या वास्तव में हमारे बीच इस तरह के मतभेद होने की जरूरत है? जूयू ने इन शब्दों को बोलने के लिए हल्के से अपने होंठ खोले, जबकि उसकी आंखों में शुद्ध नफरत की आग जल रही थी, लेकिन अपनी मासूमियत के लिए उसके पास समझौता करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। आपका मतलब यह है कि हम जेड और रेशम के उपहारों के लिए युद्ध के हथियारों का आदान प्रदान कर सकते हैं? क्यों नहीं? जूयू ने अपना सिर एक तरफ घुमाया, उसका बर्फ जैसा सफेद गाल तुरंत देवेश के होठों पर दब गया। वह तुरंत अपना सिर पीछे झटका देने से खुद को नहीं रोक सकी और इस समय भी लाभ कमाने की कोशिश करने के लिए चुपचाप इस कमीने की आलोचना कर रही थी। काश वह उसके मांस को भूनकर राख बना देती और उसकी हड्डियों को पीसकर धूल में मिला देती। जूयू की बातें सुनने के बाद देवेश हंसे बिना नहीं रह सका। तुम संभवतः इतनी भोली नहीं हो सकती, है ना? अगर आपको लगता है कि आप मेरे साथ तीन साल के बच्चे की तरह व्यवहार कर सकते हैं तो मुझे डर है कि आपको भारी निराशा होगी। मेरे द्वारा आपके साथ ऐसा व्यवहार करने के बाद क्या आप अब भी इस अपमान को सह सकते हैं और दिखावा कर सकते हैं कि कुछ भी नहीं हुआ? आप Heng Luo chamber of commerce के अध्यक्ष के उत्तराधिकारी हैं, जबकि मैं सिर्फ एक नामहीन मोहरा हूं। इस बार यदि आप वास्तव में बच गए तो मुझे डर है कि मेरे पास आगे देखने के लिए कोई भविष्य नहीं होगा। चूंकि यह मामला है, मैं अब जो कुछ भी कर सकता हूं वह ले लूंगा, अपनी खेती को पंगु बना दूंगा, फिर तुम्हारे हाथ से मर जाऊंगा, बजाय इसके कि तुम मुझसे मीठी मीठी बातें करके तुम्हें मुफ्त में छोड़ दो। तुम्हें लगता है कि मैं तुमसे मीठी मीठी बातें कर रहा हूँ? जू यू चिल्लाई, सिर्फ इसलिए कि मैं एक महिला हूँ। आपको लगता है कि मैं खुद को इस स्तर तक गिरा दूंगी? क्या सभी मनुष्य अपने आप से इतने परिपूर्ण हैं? किसी भी मामले में मैं आपके कहे एक भी शब्द पर विश्वास नहीं करता। यह सब मेरे लिए पादने के अलावा और कुछ नहीं है। देवेश ने ठहाका लगाया। क्या आप इतना अनुचित व्यवहार नहीं कर सकते? जूयू ने मुस्कुराने से पहले हांफते हुए कहा, चूंकि मैंने यह प्रस्ताव रखा है, मैं निश्चित रूप से अपनी ईमानदारी साबित करने का एक तरीका ढूंढ सकती हूं और आपको बता सकती हूं कि मैं सिर्फ आप पर बाजी पलटने के लिए अपना समय बर्बाद नहीं कर रही हूं। जैसे ही देवेश ने उसकी ओर गहराई से देखा तो उसके चेहरे के भाव बदल गए। अभी वह और जूयू दोनों एक गतिरोध में फंसे हुए थे, किसी के पास किसी भी प्रकार का लाभ नहीं था। जूयू की खेती उसकी तुलना में बहुत अधिक थी, लेकिन उसकी चोटें अधिक गंभीर थीं और जिस दर से वह खुद को ठीक कर सकती थी वह भी उसकी तुलना में कम थी, जिससे यह कमजोर गतिरोध जारी रहा। हालांकि कुछ न करना कोई व्यवहार्य समाधान नहीं था। यदि चीजों को वैसे ही छोड़ दिया जाता जैसे वे थीं, तो अंतिम परिणाम निश्चित रूप से उन दोनों को कुछ खोना होगा और उनमें से कोई भी यह देखने को तैयार नहीं था। सच में देवेश एक महिला की पवित्रता जीतने के लिए अपनी खेती छोड़ने के लिए पूरी तरह से तैयार नहीं था, जबकि जूयू देवेश जैसे किसान द्वारा अपवित्र होने के लिए और भी अधिक अनिच्छुक था। उसे अचानक महसूस हुआ कि कम से कम जूयू को सुनने में कोई समस्या नहीं होगी। तुम बात करो, मैं सुनूंगा, देवेश ने उसे सिर हिलाया। उसके हाथ अभी भी उसकी जेड चोटियों पर मजबूती से जकड़े हुए थे, अपनी सतर्कता में थोड़ी सी भी ढील देने से इनकार कर रहे थे। तुम्हारे और मेरे बीच कोई बड़ी शिकायत नहीं है।
आखिरकार आप ही थे जो अनजाने में उस पहाड़ी घाटी में मेरा गुप्त व्यापार देख रहे थे। हाँ, और इसके परिणामस्वरूप आपने 2000 से अधिक लोगों को मार डाला, देवेश ने व्यंग्य किया। तुम्हारे जैसी दुष्ट सांप महिला, मैं तुम्हारी बातों पर कैसे विश्वास कर सकता हूँ? क्या आप अभी भी सुरक्षित और स्वस्थ नहीं हैं? जूयू ने पूछा, क्या उन 2000 लोगों में से कोई है जिसकी आपको जरा भी परवाह है? नहीं, वाकई में नहीं। तो चुप रहो, जूयू ने ठंडे स्वर में कहा। मेरा प्रस्ताव सरल है, आप मुझे रिहा कर दें और मैं अब आपके लिए परेशानी खड़ी नहीं करूंगी। हालांकि आप उस लेन देन के बारे में एक शब्द भी लीक नहीं कर सकते और इस स्थिति में भी आप किसी अन्य व्यक्ति को इसके बारे में नहीं बता सकते हैं। इतना कहते कहते उसका चेहरा सुर्ख लाल हो गया। वह अभी अभी देवेश के साथ जीवन या मृत्यु के संघर्ष में शामिल थी, फिर भी अब उसे उस अपमान को दूर करने और उसके साथ शर्तों पर चर्चा करने के लिए मजबूर किया गया था, जिससे उसकी स्त्री शर्मिंदगी अचानक सतह पर आ गई थी। विशेष रूप से देवेश की हथेलियों से उसके दो गर्वित शिखरों तक संचारित होने वाली प्रचंड गर्मी ने उसे एक अजीब अनुभूति का एहसास कराया जो उसने पहले कभी अनुभव नहीं किया था। अपनी शर्म और आंतरिक कलह को तुरंत दूर करते हुए उसने खुद को निष्क्रिय अवस्था में न पड़ने के लिए मजबूर किया। आप इसकी गारंटी कैसे देने की योजना बना रहे हैं? देवेश ने शांति से पूछा। मैं एक गारंटी तैयार करूंगा, और सिर्फ मौखिक नहीं। मुझे पता है कि आप मुझ पर विश्वास नहीं करेंगे, चाहे मैं किसी भी तरह की प्रतिज्ञा करूं। जब तक तुम्हें पता है। जुयू ने एक गहरी सांस ली। देवेश की हथेलियों के नीचे उसकी पूरी छाती फूल गई। उसकी खूबसूरत आंखों में अनिच्छा से एक रोशनी चमक रही थी और उसने असहाय होकर कहा, मेरे पास एक विशेष कलाकृति है जिसे मेरे चैम्बर ऑफ कॉमर्स के एक ग्रैंडमास्टर द्वारा परिष्कृत किया गया था। यह मूल रूप से मेरे लिए तब तैयार किया गया था जब मुझे अत्यधिक खतरे का सामना करना पड़ा था। अब मेरे पास इसे आप पर इस्तेमाल करने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। कौन सी कलाकृति? देवेश ने उत्सुकता से पूछा। आत्मा की जंजीरें, जूयू ने दांत पीसते हुए कहा। यह कलाकृति हमारी आत्माओं को एक साथ बांध सकती है। मतलब ये कि अगर हम दोनों में से एक भी मरेगा तो दूसरा भी मरेगा। क्या यह गारंटी पर्याप्त है? जियो और एक साथ मरो, देवेश खिलखिलाकर मुस्कुराया और अजीब सी मुस्कुराहट के साथ बोला, सुंदरी, मुझे नहीं लगता कि हमारा रिश्ता अभी उस मुकाम तक पहुंचा है, है ना? हालांकि आप और मैं एक दूसरे के स्पर्श में शामिल हो गए हैं और हमारे बीच बिना किसी बाधा के एक दूसरे से मिले हैं, इस तरह की प्रगति मेरे लिए भी थोड़ी तेज है। इसके अलावा मेरी पहले से ही एक पत्नी है, वास्तव में दो। क्या आप एक पल के लिए भी गंभीर हो सकते हैं? क्या आप केवल इतना घृणित कार्य करने में ही सक्षम हैं? जूयू ने कहा, क्या तुम्हें लगता है कि मैं अपने जीवन को तुम्हारे जीवन से जोड़ने को तैयार हूं? आप बस एक छोटे से दूसरे दर्जे के संत हैं। आपके सामने आने वाला थोड़ा सा भी खतरा आपको परलोक में भेज सकता है। अगर हम सचमुच ऐसा करते हैं तो मेरे पास लगातार आपकी रक्षा करने के अलावा कोई विकल्प नहीं होगा। देवेश की अभिव्यक्ति धीरे धीरे गंभीर हो गई क्योंकि उसने जूयू की श्वास, नाड़ी और आत्मा के उतार चढ़ाव को ध्यान से देखा।
थोड़ी देर बाद उसने नम्रता से पूछा, मैं तुम पर विश्वास क्यों करूँ? मैंने पहले ही इस हद तक समझौता कर लिया है। अगर आप अब भी मुझ पर विश्वास करने से इनकार करते हैं तो हम केवल एक साथ लड़ सकते हैं और नष्ट हो सकते हैं। यह वह अंत नहीं है जो आप चाहते हैं, है ना? आपके और मेरे दोनों के सामने लंबा, उज्जवल भविष्य है। हम इस बंजर डेड स्टार पर मरने के लिए कैसे राजी हो सकते हैं? देवेश के होठों पर मुस्कुराहट फैल गई। ऐसा क्यों लगता है कि तुम्हारी जीवित रहने की इच्छा मेरी अपेक्षा बहुत अधिक प्रबल है? जुयू का सुंदर चेहरा डूब गया और वह अब कुछ नहीं बोली। मैं आपसे एक आखिरी सवाल पूछता हूँ, क्या इस कलाकृति के प्रभाव को हटाया जा सकता है? मैं अपने जीवन को अनंत काल तक आपके साथ नहीं बांधना चाहता। जुयू के अत्यधिक आत्मनियंत्रण के बावजूद जब उसने देवेश को ये शब्द कहते हुए सुना तो वह लगभग गुस्से में आ गई। आखिर वह कौन था जो दूसरे से बंधना नहीं चाहता था? वह ऐसा दिखावा कर रहा था मानो वह कोई बेशर्म महिला हो जो उसे उसे स्वीकार करने के लिए मजबूर कर रही हो, जबकि सच तो यह है कि उन दोनों का किसी भी तरह से एक साथ बंधे रहना ही इस छोटे से कमीने व्यक्ति के लिए सबसे बड़ा सम्मान था। जुयू ने अपने दिल में बुरी तरह से शाप दिया और अपनी आवाज को शांत रहने के लिए मजबूर किया। इसे उठाया जा सकता है, लेकिन दोनों पक्षों को तैयार होना चाहिए। यदि कोई भी इनकार करता है तो कलाकृति के प्रभाव को दूर नहीं किया जा सकता है। अच्छा, देवेश मुस्कुराया, एक पल के लिए इसके बारे में सोचा, फिर सिर हिलाया, मैं तुम पर विश्वास करूंगा। तो हमारे बीच कोई समझौता है? इन हमारे पास एक सौदा है। मुझे कलाकृतियां निकालने की जरूरत है। अपनी पकड़ थोड़ी ढीली करो, इस तरह तो मैं हिल भी नहीं सकती, जुयू ने थोड़ा संघर्ष करते हुए कमजोरी से कहा। देवेश ने धीरे धीरे अपनी बाहों को ढीला कर दिया, लेकिन उसने उच्चतम स्तर की सतर्कता बनाए रखी और साथ ही अपने होठों को जुयू के नाजुक कान के पास लाकर फुसफुसाया, कोई भी चाल खेलने की कोशिश मत करना, जब तक मैं थोड़ा और बल का उपयोग करता हूँ, तुम ऐसा करोगे, मेरे हो। मुझे पता है, जुयू ने गुस्से में अपने दांत पीस लिए। जबकि देवेश अभी भी कसकर आलिंगन में था और एक हाथ अभी भी उसके पेट में घुसा हुआ था, जुयू ने अपना दूसरा हाथ अपनी स्पेस रिंग पहने हुए अपने मुंह में लाया और उसमें अपनी दिव्य भावना डाल दी। प्रकाश की चमक के साथ एक जंजीर के आकार की एक कलाकृति प्रकट हुई और जमीन पर आ गिरी। इस बात को देवेश ने आगे बढ़कर कलाकृति को जब्त कर लिया। इससे पहले कि जुयू उसे पकड़ पाती, इस कलाकृति का कार्य काफी अजीब है। आपके चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ग्रैंडमास्टर्स में से एक आपके लिए ऐसा कुछ क्यों परिष्कृत करेगा? जैसा कि मैंने कहा, यह चीज उस समय के लिए तैयार की गई थी जब मैं बड़े खतरे में पड़ गया था। यदि मेरा सामना किसी ऐसे शत्रु से होता है जिसका मैं मुकाबला नहीं कर सकता, तो मैं इस कलाकृति का उपयोग अपने जीवन को सुरक्षित रखते हुए हमारे जीवन को एक साथ जोड़ने में कर सकूंगा। देवेश ने कलाकृति में अपना दिव्य भाव डालने से पहले हल्के से सिर हिलाया और तुरंत ही इसके अंदर उत्कीर्ण अपरिचित स्पिरिट एरेज की एक श्रृंखला की खोज की। उसके भीतर एक बहुत ही अजीब ऊर्जा भी समाहित थी जो इतनी शक्तिशाली थी कि उसका रंग थोड़ा पीला पड़ गया था। बिना किसी संदेह के यह अजीब ऊर्जा एक शक्तिशाली मूल राजा की थी और इसमें एक रहस्यमय आत्मा का उतार चढ़ाव शामिल था। देवेश को तुरंत समझ आ गया कि यह कलाकृति नहीं बल्कि इसे बनाने वाले ओरिजिन किंग रियलम मास्टर की दैवीय क्षमता ही विशेष है।
यह कलाकृति इस दिव्य क्षमता को सील करने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला एक बर्तन मात्र था। यह महसूस करते हुए देवेश का दिल थोड़ा शांत हुआ, लेकिन फिर भी जोर देकर बोला, मैं अब भी तुम पर भरोसा नहीं कर सकता, इसलिए मुझे बताओ कि इस कलाकृति में निहित शक्ति को कैसे उत्तेजित किया जाए। जूजू ने गुस्से से कहा, क्या तुम सचमुच इतने कायर हो? क्या तुम भी एक आदमी हो? क्या आप स्वयं सत्यापित करना चाहेंगे कि मैं पुरुष हूं या नहीं? देवेश ने ठहाका लगाया। कोई जरूरत नहीं है, जूयू ने कांपते हुए जल्दी से कहा, बस इसमें अपनी दिव्य भावना डालो और सील खुल जाएगी। देवेश ने उनके निर्देशों का पालन किया और अपनी दिव्य भावना का प्रयोग किया और कलाकृति के अंदर की सील आसानी से टूट गई। अगले ही पल एक चौंकाने वाली आत्मा का उतार चढ़ाव अचानक कलाकृति से निकला और बैंगनी प्रकाश का एक प्रभामंडल फूट पड़ा, जिसने तुरंत देवेश और जू यू दोनों के शरीर को ढक लिया। यह बैंगनी प्रभामंडल अविश्वसनीय रूप से आक्रामक था और तेजी से देवेश और जू यू में भर गया और जल्द ही गायब हो गया। वे दोनों अपनी आंखें बंद करने से खुद को नहीं रोक सके क्योंकि उन्हें लगा कि यह शक्तिशाली आध्यात्मिक ऊर्जा उनकी आत्माओं में टकरा रही है, जिससे उनके शरीर कांपने लगे और उनके दिलों में एक अवर्णनीय भावना पैदा होने लगी। ऐसा लगा मानो उनकी दो आत्माएं अचानक एक दूसरे से जुड़ गई हों। जूयू ने हल्की कराह निकाली। इस आकर्षक धुन के कारण देवेश अचानक जाग गया और उसकी अभिव्यक्ति अजीब हो गई, जिससे उसकी बाहों में जो ताकत थी वह कम हो गई। उसका एक हाथ अभी भी उसकी जेड चोटियों को पकड़ रहा था, जबकि दूसरा उसकी कमर तक फिसल गया था और उसके पूर्णिमा के चंद्रमा को सहलाना शुरू कर दिया था, जो जूयू की प्रचुर संपत्ति की अद्भुत कोमलता और मोटापन का आनंद ले रहा था। जूयू की आवाज और भी अधिक आकर्षक हो गई क्योंकि उसका कोमल शरीर हिल रहा था, उसके लाल होंठ फूल रहे थे और उसकी बर्फ सफेद त्वचा गुलाबी रंग की हो गई थी। देवेश के बड़े खुरदुरे हाथों द्वारा उसे इस तरह सहलाने से अनायास ही उसके मन में एक शर्मनाक प्रतिक्रिया उत्पन्न हो गई। और तो और इस समय वह विरोध करना नहीं चाहती थी और देवेश के साथ सक्रिय रूप से सहयोग कर रही थी, जिससे वह जो चाहे कर सके। जैसे ही उसने संघर्ष करने और इस जबरदस्त अनुभूति का विरोध करने की कोशिश की, उसकी भौहें अचानक कड़ी हो गईं, एक रेखा में सिमट गई। अगले ही पल में उसने अपनी जीभ काट ली। तेज दर्द के कारण वह जाग गई और भयभीत खरगोश की तरह देवेश की बाहों से छलांग लगाने की अनुमति दे दी। कुछ दर्जन मीटर दूर भागने के बाद ही जूयू ने पीछे मुड़कर देवेश की ओर क्रोध भरी दृष्टि से देखा और अपने दांत पीसते हुए कहा, बेशर्म, मेरा इतना फायदा उठाने के बाद भी तुम संतुष्ट नहीं हो। देवेश ने कुछ अनिच्छा से अपनी उंगलियों को मोड़ते हुए अपने होंठ चाटे। जब जूयू उसके आलिंगन से बाहर निकला तो वह नुकसान की गहरी भावना महसूस करने से खुद को नहीं रोक सका। ऐसा क्यों लगता है कि आप अचानक बहुत अधिक सौहार्दपूर्ण हो गए हैं? इसके अलावा मैं अब आपके प्रति उतना सतर्क क्यों महसूस नहीं करता जितना एक क्षण पहले था? क्या यह भी उस कलाकृति के भीतर बंद दिव्य क्षमता का प्रभाव है? देवेश ने सिर झुकाकर पूछा। हाँ, जूयू ने अपनी जुड़वा चोटियों को ढकने के लिए एक हाथ को अपनी छाती पर पार किया, जबकि उसका दूसरा हाथ देवेश की भेदक नजर से अपनी मासूमियत को बचाने के लिए नीचे पहुंचा। उसने स्पष्ट रूप से समझाया, हमारी आत्माएं और जीवन सार एक साथ जुड़े हुए हैं, इसलिए चाहे हम इच्छुक हों या नहीं, हमारे बीच घनिष्ठता की गहरी भावना बनेगी। दूसरे शब्दों में, अब हम एक दूसरे को अपने सबसे मूल्यवान व्यक्ति के रूप में देखते हैं।
ऐसी अजीब क्षमता सचमुच मौजूद है, देवेश ने भौहें सिकोड़ ली। बिल्कुल आपकी तरह, मुझे अब नहीं लगता कि आप इतने घृणित हैं, जुयू ने कुछ अनिच्छा से कहा। देवेश मुस्कुराया और हंसना चाहता था, लेकिन इस डर से कि वह शर्म से गुस्सा हो जाएगी, उसने किसी तरह खुद को दबा लिया। पहले ही घूम जाओ, मुझे कुछ कपड़े पहनने हैं। झांके मत, जूयू धीरे से चिल्लाया। मैंने तुम्हारे शरीर के हर हिस्से को देखा और छुआ है और ऊपर से नीचे तक उसकी सारी विशेषताएं जानता हूं, अब इसमें शर्मिंदा होने की क्या बात है। देवेश उसकी भावनाओं से असहमत होकर हंसा। जूयू गुस्से में नीचे बैठ गई। उसने अपने पैरों पर कुछ ढीली बजरी उठाई और बेरहमी से देवेश की ओर फेंक दी, जिससे वह डरे हुए चूहे की तरह भाग गया। डेढ़ स्टार के ऊपर देवेश ध्यान में बैठ गया, अपनी ताकत हासिल करने और अपनी चोटों को ठीक करने के दौरान आराम कर रहा था। अचानक उसके सामने कदमों की हल्की सी आवाज आई और उसने तुरंत अपनी आंखें खोली, उसकी दृष्टि उज्ज्वल हो गई। जूयू इस समय उसके सामने खड़ी थी। उसने एक तीखी लाल पोशाक पहनी हुई थी, उसकी लंबी स्कर्ट नरम रोशनी से झिलमिला रही थी। यह स्पष्ट रूप से एक उच्च गुणवत्ता वाली कलाकृति थी। यह पोशाक उत्कृष्ट सामग्रियों से बुनी गई थी और नरम और रेशमी दिखाई देती थी, फिर भी यह उसके शरीर से कसकर चिपकी हुई थी, जो जूयू के संपूर्ण कर्व्स और आकर्षक फिगर पर जोर देती थी, जिससे वह एक सुंदर देवी की तरह दिखाई देती थी। उसके लंबे बाल जो आमतौर पर उसके कंधों पर लटके रहते थे, उसे एक सजावटी हेयरपिन के साथ एक सुंदर जुड़े में बांध दिया गया था जो उसकी शैली को और निखारता था। उसकी बर्फसफेद भुजाएं, जो कोमल और नाजुक लग रही थीं, दो हरे जेड कंगनों से सजी हुई थीं और उसकी उत्कृष्ट टखनों के चारों ओर बढ़िया आभूषणों के दो और टुकड़े थे जो उसकी सुंदरता पर जोर दे रहे थे। देवेश अपनी मुग्ध दृष्टि प्रकट करने से खुद को रोक नहीं सका और उसने उसकी ओर घूरकर देखा और अपनी नजरें नहीं हटा सका। अपने दिल में वह खुद को लगातार चेतावनी दे रहा था कि वह इस महिला से भ्रमित न हो, लेकिन फिर भी वह उसकी अलौकिक सुंदरता का विरोध नहीं कर सका। लगभग मानो उसे बस उसे धीरे से इशारा करना था और वह स्वेच्छा से अपनी अटूट वफादारी की प्रतिज्ञा कर रहा था। उसे जैसे ही यह विचार उसके मन में आया, देवेश की अंतरात्मा चेतावनी देने के लिए भड़क उठी और उसने खुद को जगाने के लिए जोर से अपनी जीभ काट ली। देवेश को देखते ही जूयू की खूबसूरत आंखें थोड़ी सिकुड़ गईं और जैसे उसे एहसास हो रहा हो कि अभी एक क्षण पहले वह किस तरह की स्थिति में था, उसके चेहरे पर एक खुशी भरी मुस्कान दिखाई दी और संतुष्टि की एक अज्ञात भावना उसके दिल में भर गई। इस तरह की संतुष्टि केवल एक महिला ही महसूस कर सकती है। देवेश के उसकी अदृश्य आभा से मुक्त होने के बाद जूयू खुद को परेशान होने से नहीं रोक सकी। उसके चेहरे पर आश्चर्य और हानि के निशान दिखाई देने लगे। अपनी सुंदरता को और अधिक दिखाने के लिए एक बार घूमकर उसने मुस्कुराते हुए पूछा, आप क्या सोचते हैं? सुंदर, देवेश ने सच्चे मन से प्रशंसा की। धन्यवाद, जूयू और भी खुशी से मुस्कुराई। हालांकि आप बिना कपड़ों के और भी अधिक आकर्षक लगते हैं, देवेश ने जोड़ा। जूयू का सुंदर चेहरा डूब गया और उसने अपनी आंखें घुमाई। एक कुत्ते का मुंह वास्तव में सुखद शब्द नहीं बोल सकता। याद रखें, हमारे बीच जो कुछ भी हुआ वह कभी किसी को नहीं बताया जा सकता, खासकर मेरे असली लिंग का रहस्य। यदि आपने इसे किसी को लीक करने का प्रयास किया तो हमारा समझौता अमान्य हो जाएगा और मैं तुरंत आत्महत्या कर लूंगा। फिर आत्मा की जंजीरों को अपने दुखी जीवन को समाप्त करने दें।
मुझे पता है, देवेश ने धीरे से सिर हिलाया, उसकी आँखें थोड़ी सिकुड़ गईं और उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई और उसने पूछा, ऐसा क्यों लगता है कि आप अभी आनंद ले रहे हैं? जैसे ही जूयू ने उससे बात की, वह लगातार खुद को नीचे देख रही थी, अपने पहने हुए आभूषणों और कपड़ों को देख रही थी। वह जितना अधिक देखती थी, उतनी ही अधिक प्रसन्न दिखाई देती थी। स्वाभाविक रूप से मैं आनंद ले रहा हूँ, जूयू खुशी से मुस्कुराई, जब से मैं याद कर सकती हूँ मुझे एक लड़के की तरह व्यवहार करने के लिए मजबूर किया गया था। जब मैं बच्ची थी तब से लेकर अब तक मैंने कभी भी खुलकर महिलाओं के कपड़े नहीं पहने हैं। ये चीजें कई सालों से मेरी स्पेस रिंग में रखी हुई हैं, लेकिन आज आखिरकार मैं इन्हें इस्तेमाल करने में सक्षम हो गया, तो मुझे खुशी क्यों नहीं होगी? राष्ट्रपति ओ को आपको एक आदमी की तरह काम करने के लिए मजबूर क्यों करना चाहिए? आपको अपना असली लिंग छिपाने की आवश्यकता क्यों है? उनके कई अन्य बेटे हैं, इसलिए आपके बिना भी उनके पास चुनने के लिए बहुत सारे उत्तराधिकारी होंगे। तुम्हें यह स्वांग रचने पर जोर क्यों दिया जा रहा है? देवेश ने तेजी से अपने दिल में मौजूद सारे सवाल पूछे। जुयू की अभिव्यक्ति डूब गई और थोड़ी देर रुकने के बाद उसने उदास होकर उत्तर दिया, उसके पास अपने कारण हैं और मुझे इसकी आदत हो गई है। उसे स्पष्ट उत्तर न देते देख देवेश ने जिद नहीं की। हालाँकि जब वह विषय बदलने ही वाला था, तभी उसकी अभिव्यक्ति अचानक कम हो गई और उसने बुदबुदाते हुए कहा, कुछ लोग आ रहे हैं। जुयू इन शब्दों से स्तब्ध रह गया और उसे संदेह से देखा, तुम्हें कैसे पता? वे मेरे दिव्य ज्ञान के कवरेज के दायरे में घुस गए। देवेश का चेहरा गरिमापूर्ण हो गया। हालाँकि जुयू और अधिक भ्रमित हो गई, क्या आपने अपना दिव्य ज्ञान जारी किया? मैं इसे महसूस क्यों नहीं कर सकता? उसकी ताकत देवेश की तुलना में बहुत अधिक थी और हालाँकि वे दोनों वर्तमान में अपनी चोटों से काफी कमजोर थे, अगर देवेश ने वास्तव में अपनी दिव्य इंद्रिय जारी कर दी थी तो उसे इसका पता लगाने में सक्षम होना चाहिए था। हालाँकि वह वास्तव में कुछ भी महसूस नहीं कर सकी। देवेश ने ईमानदारी से कहा, मेरे भी अपने रहस्य हैं, बस मुझ पर भरोसा करो। जूयू ने बिना किसी हिचकिचाहट के सिर हिलाया, वहां कितने लोग हैं और उनके पास किस तरह की खेती है? वहां बहुत सारे हैं और उनमें से कई संत राजा भी हैं, जिनमें से कई मुझे आपके चरम पर दबाव की तुलना में अधिक मजबूत एहसास देते हैं। जूयू का रंग गहरा हो गया और उसने घबराते हुए कहा, अगर यह सच है तो क्या आप उन पर जासूसी कर रहे थे? उन्हें पता नहीं चल जाएगा। जो कोई भी इस समय आइस कोल्ड डेड जोन में दिखाई दे सकता है, उसका उस जाल से कुछ लेना देना होगा जिसका हमने सामना किया था। यदि उन्हें कोई जीवित व्यक्ति मिल गया तो वे निश्चित रूप से हमें नहीं छोड़ेंगे। मैं आपसे सहमत हूं, लेकिन चिंता मत करो, वे मेरी दिव्य भावना की खोज नहीं कर सकते, देवेश ने सिर हिलाया। तैरते हुए महाद्वीप पर अंतरिक्ष के बारे में अपनी समझ में नाटकीय रूप से वृद्धि करने के बाद देवेश की दिव्य भावना अब अंतरिक्ष में छलांग लगाने में सक्षम हो गई है, जिससे यह अन्य लोगों की तुलना में कहीं अधिक फुर्तीले तरीके से कार्य करने में सक्षम हो गया है, जिन्हें खोज करने के लिए लगातार अपनी दिव्य इंद्रियों को फैलाने की आवश्यकता होती है।
क्षेत्र। इस तरह की वितरित दिव्य अनुभूति का पता लगाना अविश्वसनीय रूप से कठिन था, और अगर कोई इसे महसूस करने में सक्षम भी था तो अनिवार्य रूप से देवेश तक इसका पता लगाने का कोई तरीका नहीं था, जब तक कि उस व्यक्ति की ताकत उससे कहीं अधिक न हो। यही कारण था कि जू यू को देवेश की दिव्य भावना के बारे में कुछ भी पता नहीं चल सका। इस मृत तारे पर डेथ क्यूई भारी है, और इसमें जीवन आभा या ऊर्जा के अन्य रूपों का जरा भी निशान नहीं है। एक बार जब वे करीब आएँगे तो वे निश्चित रूप से हमें नोटिस करेंगे। जुयू की अभिव्यक्ति बदसूरत हो गई, मेरी ताकत अभी आधी भी ठीक नहीं हुई है। अगर वे हमें अभी ढूंढ लें। उसने यह कल्पना करने की हिम्मत नहीं की कि उसके साथ किस तरह का व्यवहार किया जाएगा। यदि वह अभी भी जूयू थर्ड यंग मास्टर के रूप में अपनी पहचान बनाए रखती तो वह इस अज्ञात दुश्मन के साथ शर्तों पर चर्चा करने में सक्षम हो सकती थी, लेकिन अभी वह बस एक आश्चर्यजनक रूप से सुंदर, फिर भी अपरिचित युवा महिला थी। जूयू किसी से भी अधिक स्पष्ट थी कि पकड़ी गई खूबसूरत महिला का किस तरह का भाग्य इंतजार कर रहा था। वह क्रूर अपमान और अपमान से भरा एक संक्षिप्त भविष्य था। चलो फिर चलते हैं। हमें सबसे पहले उनसे बचना होगा। देवेश घबराए नहीं और बस अपने स्टार शटल को बुलाया और उस पर छलांग लगाने से पहले जूयू की ओर हाथ बढ़ाया। क्या आप आश्वस्त हैं कि आप उनकी खोज से बच सकेंगे? जूयू ने गंभीरता से पूछा। नहीं, लेकिन यहाँ बैठकर मरने का इंतजार करने से तो यह बेहतर है, देवेश ने सिर हिलाया। जूयू ने हताशा में अपने लाल होंठ काटे, लेकिन उसे लगा कि देवेश के शब्दों का कोई मतलब है। उसने एक क्षण बाद सिर हिलाया और फिर उसका हाथ स्वीकार कर अपने स्टार शटल पर चढ़ गई। देवेश ने उसे अपने सामने गले लगा लिया, अपने स्टार शटल को सक्रिय करते हुए उसका सिर अपने कंधे पर रख दिया और नीली रोशनी की एक धारा में बदल गया जो तेजी से डेड स्टार से बच गई। कोई भी अनावश्यक कदम मत उठाओ, हालाँकि मैं तुम्हें अभी इतना घृणित नहीं पाता, फिर भी मेरे दिल में तुम्हें मारने के लिए चिल्लाने वाली एक आवाज है। उस नफरत को हावी मत होने दो, जूयू ने फुसफुसाते हुए कहा जैसे ही उसकी सफेद गर्दन पर लाली का आभास हुआ और उसके नाजुक कान कुछ गर्म हो गए। यह पहली बार था जब उसने किसी पुरुष का आलिंगन स्वीकार किया था। इससे पहले जब वह डेड स्टार पर देवेश के साथ बिल्कुल नग्न होकर घूम रही थी तो उसका सारा ध्यान पहल को जब्त करने और उसे मारने का एक तरीका खोजने पर था, इसलिए उसके पास उन नई संवेदनाओं पर ध्यान देने का समय नहीं था जो वह अनुभव कर रही थी। लेकिन अब इस समय आत्मा की जंजीरों के कनेक्शन के माध्यम से उसका शरीर देवेश के स्पर्श के प्रति असाधारण रूप से संवेदनशील हो गया था और उसके कान के पास से गुजरने वाली गर्म हवा ने उसकी कोमलता को काफी हद तक गर्म कर दिया था। क्या तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है? देवेश मुस्कुराया, मैं बहुत ईमानदार हूँ। हम आपका और ईमानदारी का एक दूसरे से कोई लेना देना नहीं है। देवेश द्वारा अनजाने में उसकी चिकनी कमर को पकड़ने पर ध्यान देते हुए जूयू ने फुसफुसाया। देवेश ने उसके साथ आगे छेड़खानी करने की कोशिश नहीं की और इसके बजाय गंभीर हो गया, बेतरतीब ढंग से अपने स्टार शटल को ठंडे और अंधेरे तारों वाले आकाश में बिना किसी विशेष दिशा में उड़ा रहा था। हालाँकि जूयू ने उनके ठिकाने का खुलासा होने के डर से अपनी दिव्य भावना को जारी करने की हिम्मत नहीं की, लेकिन वह बता सकती थी कि देवेश इन अज्ञात दुश्मनों से बचने के लिए उड़ रहा था। वह देवेश की दिव्य भावना के बारे में उत्सुक होने से खुद को नहीं रोक सकी, सोच रही थी कि इस छोटे से दूसरे दर्जे के संत को किस तरह का आकस्मिक अनुभव प्राप्त हुआ जिसने उसे ऐसी अजीब आध्यात्मिक ऊर्जा विकसित करने की अनुमति दी।
इसके अलावा वह नहीं जानती थी कि क्यों, लेकिन जब देवेश ने उसे अपने सीने से लगा लिया तो जूलू को सुरक्षा की गहरी भावना महसूस हुई। ऐसा लगता था मानो जब तक वह उसकी बाहों में रहेगी, चाहे कितने भी पीछा करने वाले हों, वे उसे कभी नुकसान नहीं पहुँचा पाएँगे। जैसे ही उसके दिल में यह विचार आया, जुयू निराश हो गई, यह जानकर कि यह सोल चेन्स द्वारा लाया गया दुष्प्रभाव था, जिससे उसे अवचेतन रूप से महसूस हुआ कि यह आदमी दयालु और विश्वसनीय था। उसके अंदर डर का एक संकेत घर कर गया, और वह डर तेजी से और गहरा होता गया, जिससे वह जल्द से जल्द खुद को इन कमजोर विचारों से मुक्त करने के लिए आत्मा जंजीरों के प्रभाव से मुक्त होने की इच्छा करने लगी। उसने अब कुछ नहीं कहा, अपनी तनावपूर्ण अभिव्यक्ति को शांत किया, अपनी आँखें बंद कर लीं और अपनी चोटों और ताकत को बहाल करने पर ध्यान केंद्रित किया। कुछ दिनों बाद एक अलग डेड स्टार दोनों के सामने आया और देवेश ने अपने स्टार शटल को सीधे उसकी सतह पर उड़ा दिया। यह डेड स्टार पिछले वाले से थोड़ा बड़ा था, लेकिन यह अभी भी डेथ क्यूई से भरा हुआ था और इसमें किसी भी जीवन शक्ति का कोई निशान नहीं था। तेज हवाओं और बेहद कठोर मौसम ने इस मृत तारे को ढक दिया, जिससे धूल के बादल उड़ गए, जिससे किसी के चेहरे के सामने कुछ मीटर तक दृश्यता सीमित हो गई। जुयू के साथ एक गुफा में गोता लगाने से पहले देवेश ने कुछ देर के लिए डेड स्टार का पता लगाया, धूल को अंदर आने से रोकने के लिए अपने पीछे के प्रवेश द्वार को बंद कर दिया, फिर रोशनी के लिए कुछ हल्के पत्थर निकाले और उन्हें चारों ओर रख दिया। यह बहुत बड़ा या गहरा नहीं था, लेकिन इतना बड़ा था कि दो लोग आराम से एक दूसरे के बगल में छिप सकते थे। चाहे यह जानबूझकर किया गया हो या नहीं, जैसे ही वे इस गुफा में दाखिल हुए, जुयू जितनी जल्दी हो सके देवेश से अलग हो गई, उसके चेहरे पर चिंता की झलक दिखाई देने लगी। वे लोग जिस दिशा में जा रहे थे वह इस जगह के विपरीत है, हमें यहाँ कुछ देर के लिए छिपने में सक्षम होना चाहिए। देवेश ने अपनी दिव्य भावना वापस ले ली और जुयू से कहा, जब वे वापस आएँगे तो हम फिर से चले जाएँगे। एन, मैं इसे आप पर छोड़ दूँगी। जुयू ने बिना किसी राय के हल्के से सिर हिलाया, सेंट क्रिस्टल का एक अच्छा टुकड़ा निकाला और ध्यान करते समय उसे अपने हाथ की हथेली में पकड़ लिया। ध्यान करते करते वह चुपचाप देवेश की हरकतों पर भी ध्यान देने लगी। उसने सोचा कि देवेश खुद को रोक नहीं पाएगा और किसी तरह उससे अपील करने की कोशिश करेगा। आखिरकार वह Heng Luo chamber of commerce के अध्यक्ष की उत्तराधिकारी थीं, उनकी खेती और स्थिति दोनों बहुत सम्मानित थीं, जबकि दूसरी ओर देवेश एक छोटा सा अज्ञात कृषक था। चाहे किसी भी पहलू से तुलना की जाए, वह उससे कहीं आगे थी। उसके साथ खुद को जोड़ने में सक्षम होना उसका विशेषाधिकार था और जुयू को विश्वास नहीं था कि देवेश उसके साथ संबंध बनाने के ऐसे दुर्लभ अवसर को आसानी से जाने देगा। उसके पास निश्चित रूप से खुद को उसके प्रति समर्पित करने की कुछ बेतुकी और अवास्तविक अपेक्षाएँ होंगी। इसलिए जुयू ने उस पर कोई ध्यान न देने का नाटक करते हुए ध्यान में बैठने की पहल की। साथ ही वह गुप्त रूप से इस बात का इंतजार करती थी कि देवेश उससे बात करने के लिए पहल करे और फिर मौके का फायदा उठाकर उसे बेरहमी से अपमानित करे, ताकि वह उसे उन दोनों के बीच की गहरी खाई के बारे में सिखा सके और उसकी सभी व्यर्थ आशाओं को पूरी तरह से खत्म कर सके। जुयू ने गुप्त रूप से सब कुछ गणना कर ली थी और देवेश को यह बताने के लिए तैयार थी कि हंस के मांस के लिए लालसा वाले एक मेंढक का सही अर्थ क्या था। साथ ही साथ वह अपने दिल की गांठ से छुटकारा पा रही थी, जिससे उसे उन दोनों के बीच की पहचान में अंतर का एहसास हुआ। साथ ही इस आदमी और उसके बीच एक रेखा खींचना।
सब कुछ तय हो चुका था, अब उसे बस एक मौके की जरूरत थी। वह चुपचाप देवेश के मुंह खोलने और उससे बात करने का इंतजार करने लगी। हालांकि वह कैसे सोच सकती थी कि इतने लंबे समय तक इंतजार करने के बाद भी चीजें उतनी आगे नहीं बढ़ी जितनी उसने कल्पना की थीं। जो कुछ हमेशा के लिए लग रहा था उसके बाद जुयू देवेश की ओर देखने के लिए अपनी खूबसूरत आंखें खोलने से खुद को नहीं रोक सकी। अगले ही पल उसके चेहरे पर ऐंठन आ गई। यह आदमी जिसने उसका बहुत बेदर्दी से फायदा उठाया, उसके शरीर के हर एक हिस्से को छुआ। इन परिस्थितियों में जहां वे दोनों एक छोटे से कमरे में अकेले फंस गए थे, वास्तव में वह अपने हाथ में सेंट क्रिस्टल का एक टुकड़ा लेकर ध्यान करते हुए और खुद को पुनर्स्थापित करते हुए शांति से बैठा था। वह वास्तव में सिर्फ खेती कर रहा था। जुयू के दिल में अचानक निराशा की तीव्र भावना जाग उठी और उसने चुपचाप अपने दांत भींच लिए और देवेश की ओर घृणा भरी दृष्टि से देखने लगी। इस कष्टप्रद भावना को बर्दाश्त करने में असमर्थ उसने बोलने के लिए अपना मुंह खोलने की पहल की, अपनी आवाज को यथासंभव शांत बनाने की कोशिश की। मुझे कुछ चीजें समझ में नहीं आती, क्या आप उन्हें मुझे समझा सकते हैं? देवेश ने जल्दी से अपनी आंखें खोली और उसकी ओर देखा, अचानक मुस्कुराया, मुझे भी कुछ बातें पूछनी हैं जो मैं तुमसे पूछना चाहता हूँ। मैं पहले जाऊंगी, जुयू ने हल्के ढंग से घोषणा की। इन आगे बढ़ो, देवेश ने इतनी छोटी सी बात पर उससे बहस न करते हुए स्वाभाविक रूप से उत्तर दिया। जुयू एक पल के लिए चौंक गई, लेकिन तुरंत बोली, तुम्हारा नाम क्या है, तुम कहाँ से हो? अब तक वह देवेश का नाम भी नहीं जानती थी और उसके साथ हुए सभी शर्मनाक अनुभवों को याद करते हुए उसे अचानक आक्रोश महसूस हुआ। देवेश, आप शायद नहीं जानते कि मैं कहाँ से आया हूँ। यह एक निचली दुनिया है। मैं पहला कृषक था जो इसके बंधनों से सफलतापूर्वक बच निकला और स्टार फील्ड में प्रवेश कर गया। देवेश ने ईमानदारी से उत्तर दिया। एक निचली दुनिया, जूयू ने उसे अजीब नजरों से देखा और बड़ी दिलचस्पी से कहा, आपकी दुनिया के सबसे शक्तिशाली व्यक्ति के पास कौन सी खेती थी? थर्ड ऑर्डर सेंट रियलम। एन एक बार एक सेंट किंग था, लेकिन इससे पहले कि वह स्टार फील्ड में शामिल हो पाता वह गिर गया। हालांकि यह कई हजार साल पहले की बात थी। केवल थर्ड ऑर्डर सेंट दायरे तक। यह वास्तव में एक निचली दुनिया है। और यहाँ आने के बाद ही मुझे सेंट किंग दायरे के ऊपर सेंट किंग दायरे और सेंट किंग दायरे के ऊपर ओरिजिन रिटर्निंग दायरे और ओरिजिन किंग दायरे के बारे में पता चला। हम वास्तव में एक अज्ञानी बेवकूफ, जुयू ने अपना मुंह ढक लिया और कोमलता से मुस्कुराई। उसकी आवाज में उपहास का संकेत था। हालांकि आप जैसे छोटे साथी का इस स्तर तक पहुंचने में सक्षम होना वास्तव में काफी प्रभावशाली है। आपने रास्ते में बहुत कठिनाई का अनुभव किया होगा, ठीक है। उसके बोलने के तरीके से ऐसा लग रहा था जैसे उसे देवेश की कहानी की बहुत परवाह है, लेकिन यह एहसास होने के बाद उसके चेहरे की मुस्कान अचानक गायब हो गई। यह सिर्फ सौभाग्य था, यहाँ पहुंचना एक दुर्घटना से भी अधिक था। विस्तार से बताने की जरूरत नहीं है, मुझे वास्तव में कोई परवाह नहीं है। जू ने ठंडे चेहरे के साथ उसे रोका, मुझे आपसे पूछना है, मैं आपको वाटर मून स्टार पर वापस क्यों नहीं ढूंढ सका? तुम कहाँ छिपे थे? क्या किसी ने तुम्हें आश्रय दिया? वे ऐसा क्यों करेंगे? ओह, मैं शेंतु के महल के अंदर रह रहा था। आप शायद मुझे ढूंढने के लिए वहां नहीं गए थे, देवेश ने लापरवाही से जवाब दिया। उसे बिल्कुल भी ऐसा नहीं लग रहा था कि वह शेनतू को बेच रहा है।
शेंतू जूयू ने मन ही मन बुदबुदाया, अचानक एक फीकी मुस्कान लाते हुए, तो यह वही था जो मेरे लिए परेशानी खड़ी कर रहा था। और अब मैं समझ गया। हम ऐसा लगता है जैसे अगर मैं उसे बार बार नहीं मारता तो वह इतना अहंकारी हो जाता है कि मेरा विरोध करने की हिम्मत करता है। बस मेरे वापस आने तक इंतजार करो, मैं उसे इसके लिए भुगतान करूंगा। जैसे ही उसने ऐसा कहा, उसके चेहरे पर एक दुष्ट भाव प्रकट हुआ और उसने अपने दांत पीस लिए, मानो वह शेनतू को फाड़ने के लिए इंतजार नहीं कर सकती थी। क्या उसने आपके लिए उस स्टारशिप पर जाने की भी व्यवस्था की थी? जू ने पूछना जारी रखा। इन उसने सोचा कि आपने एक दिन पहले वाटर मून स्टार छोड़ दिया था। मुझे उम्मीद नहीं थी कि जैसे ही मैंने उस स्टारशिप पर कदम रखा, तुम उस पर चढ़ने के लिए आ जाओगे। सौंदर्य, क्या यह भाग्य हो सकता है? देवेश ने जूयू की ओर मुस्कुराते हुए कहा। वास्तव में किसका भाग्य आपके साथ साझा करता है? जूयू ने देवेश की ओर घूरकर देखा। उसके अद्वितीय आकर्षण और शैली ने उसके दिल को कुछ परेशान कर दिया था, जिससे उसका दिमाग पिछले डेढ़ स्टार के ऊपर उनके छोटे झगड़े में वापस जाने के लिए मजबूर हो गया था। सभी समृद्ध और कोमल संवेदनाएं अभी भी उसके मन में स्पष्ट हैं। उसकी नजर उसके अचानक बदलते स्वाद पर भी थी। आप किस बारे में सोच रहे हैं? जूयू का चेहरा अचानक शर्मा गया, मानो उसने भी देवेश के गंदे विचारों को देख लिया हो। उसकी आंखों में आक्रामक रूप से कुछ हद तक भयभीत होकर और तुरंत विषय बदलते हुए कहा, वास्तव में आपके दिव्य ज्ञान के साथ क्या हो रहा है? मैं इन दिनों इस पर विशेष ध्यान दे रहा हूं, लेकिन यह इतना अजीब क्यों लगता है? यह लगभग वैसा ही है मानो यह अनियमित रूप से इधर उधर बह रहा हो। इसके पीछे क्या रहस्य है? ऐसा इसलिए है क्योंकि मैं इसमें पारंगत हूं। देवेश ने समझाना शुरू करने से पहले इसके बारे में सोचा भी नहीं था, लेकिन आधे रास्ते में उसकी अभिव्यक्ति में ऐंठन आ गई और उसके चेहरे पर झुंझलाहट दिखाई देने लगी। क्या इस सोल चेन की शक्ति बहुत महान नहीं है? ऐसा लगता है कि मैं आपसे थोड़ा सा भी सावधान नहीं हूं। वह जो कुछ भी पूछती, वह उत्तर देने को तैयार रहता था। यह समझकर देवेश का दिल घबरा गया और उसने तुरंत अपना बचाव कर लिया। देवेश को वास्तव में महत्वपूर्ण क्षण में जागते देखकर जूयू खुद को कोसने से नहीं रोक सकी। उसके सुंदर चेहरे पर एक नाराजगी दिखाई देने लगी। बस थोड़ी सी देर और वह देवेश की विचित्र दिव्य अनुभूति के रहस्य को उजागर करने में सक्षम हो जाती, लेकिन वास्तव में आखिरी क्षण में वह असफल हो गई थी। आत्मा की जंजीरों से सीलबंद दिव्य क्षमता मेरे चैम्बर ऑफ कॉमर्स के एक वरिष्ठ कार्यकारी द्वारा बनाई गई थी। स्वाभाविक रूप से इसकी शक्ति अविश्वसनीय है, लेकिन आप वास्तव में इसका विरोध करने में सक्षम हैं। यह काफी आश्चर्यजनक है। जू ने आश्चर्य से उसकी ओर देखा। क्या आप इस अवसर का लाभ उठाने और मुझे अपने बारे में सब कुछ समझाने की योजना बना रहे थे? देवेश अर्थपूर्ण ढंग से मुस्कुराया। सहज रूप में। जरा उन सभी चीजों के बारे में सोचें जो आपने मुझसे ली हैं। बेशक मैं बदले में आपके बारे में सब कुछ जानना चाहता हूं। यदि आप आत्मा की जंजीरों की शक्ति के बिना भी अपना बाकी हिस्सा मुझे दे देते हैं तो मैं आपके सामने एक ईमानदार स्वीकारोक्ति करूंगा। आपके सपनों में जूयू को बहुत गुस्सा आ रहा था कि देवेश कितना बेशर्म है।
अच्छा, अब आपसे सवाल पूछने की बारी मेरी है। देवेश ने हल्के से मुस्कुराते हुए जूयू को सोचने का कोई समय नहीं दिया, तेजी से पूछा, आपने खुद को एक आदमी के रूप में कैसे छिपाया? मैं कुछ कलाकृतियों के बारे में जानता हूं जो किसी का चेहरा बदल सकती हैं, लेकिन यहाँ तक कि आपके शरीर का आकार और आपकी कदकाठी भी बदल दी गई, क्या यह कुछ ज्यादा ही अतिशयोक्ति नहीं है? नर जूयू और मादा जूयू दिखने में कई समानताएं रखते थे, लेकिन उनके शरीर के आकार में जमीन आसमान का अंतर था, विशेष रूप से उसके मोटे गोल तल और समृद्ध जुड़वां चोटियां। देवेश को सचमुच समझ नहीं आ रहा था कि वह इन संपत्तियों को छिपाने में कैसे कामयाब रही। यह भी एक विशेष कलाकृति का धन्यवाद है, जूयू ने अनिच्छा से उत्तर दिया। मेरे चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ग्रैंडमास्टर्स में से एक ने विशेष रूप से मेरे लिए एक अनूठी कलाकृति को परिष्कृत किया, लेकिन इस नवीनतम आपदा में वह कलाकृति क्षतिग्रस्त हो गई, इसलिए अब मैं केवल इस स्वरूप को ही बनाए रख सकता हूँ। ऐसे तो अच्छा है। मुझे भी लगता है ये अच्छा है। जूयू ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। ऐसा प्रतीत होता है कि उसे अपना वर्तमान महिला रूप बहुत पसंद आ रहा है। आपकी वर्तमान खेती क्या है? देवेश ने फिर पूछा। जूयू की भौहें सिकुड़ गईं। वह वास्तव में इसका उत्तर नहीं देना चाहती थी, लेकिन अंततः उसने उत्तर दिया, थर्ड ऑर्डर सेंट किंग। मैंने करीब एक साल पहले इसका खुलासा किया था। यह भी एक रहस्य है, इसे किसी को मत बताना। देवेश की अभिव्यक्ति गंभीर हो गई। वह बड़बड़ाने से पहले मौन हो गया। तो क्या आपका क्षेत्र मेरे से एक महान क्षेत्र और एक लघु क्षेत्र है? जूयू ने खुशी से हंसते हुए कहा, क्या अब तुम्हें तुम्हारे और मेरे बीच की दूरी का एहसास हुआ है? अगर मैं वहां इतनी गंभीर रूप से घायल नहीं होती तो मुझे तुम्हारे जैसे छोटे लड़के से कैसे परेशानी हो सकती थी? मैं तुम्हें केवल दो अंगुलियों से काट सकता था, तुम विरोध करने के लिए क्या कर सकते थे? इस वर्ष आपकी आयु कितनी है? देवेश ने उसे घूरकर देखा। जुलू का खूबसूरत चेहरा डूब गया और उसने गुस्से में अपने दांत पीसते हुए कहा, तुम्हारा कोई काम नहीं। क्या किसी ने आपको कभी यह नहीं सिखाया कि एक महिला के रूप में अपनी उम्र के बारे में कभी न सोचें? देवेश केवल अजीब ढंग से मुस्कुरा सका। अभी भी एक बात है जो मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। जूयू की अभिव्यक्ति अचानक गंभीर हो गई। उस आपदा में मुझे जीवित रहने के लिए ओरिजिन ग्रेड कवच पर निर्भर रहना पड़ा, लेकिन फिर भी मैंने लगभग अपना जीवन खो दिया था। आप केवल दूसरे क्रम के संत कैसे नहीं मरे? मेरी किस्मत काफी अच्छी है। देवेश ने अपने कंधे उचकाए। अचानक याद आया कि आपदा के समय जूयू ने एक उग्र लाल कवच निकाला था, लेकिन बाद में वह कवच भी उड़ गया था। मुझे नहीं लगता कि यह सिर्फ किस्मत की बात है। जूयू ने देवेश को सोचते हुए देखा। पहले मुझे आपके शरीर को बहुत नुकसान पहुंचाना चाहिए था, लेकिन अब आपको देखकर ऐसा लगता है जैसे वे सभी चोटें ठीक हो गई हैं और आपके शरीर में खून सुनहरा है, जीवन शक्ति है और इसमें मौजूद पुनर्स्थापना शक्ति भी अविश्वसनीय है। आपके पास कितने रहस्य हैं? जैसे ही उसकी खूबसूरत निगाहें देवेश पर पड़ी, उसके चेहरे पर उत्सुकता के भाव छाने लगे। उनकी राय में ऐसी आपदा, जिसने लगभग उनकी जान भी ले ली थी, को आसानी से देवेश जैसे कमजोर व्यक्ति की जान ले लेनी चाहिए थी। मेरी लचीलापन और पुनर्स्थापना क्षमताएं बहुत मजबूत हैं, शायद यही सबसे बड़ा कारण है कि मैं जीवित रहने में सक्षम रहा। देवेश ने मुस्कुराते हुए और जबरदस्ती विषय बदल दिया। क्या आप जानते हैं कि यह सब क्या था?
मुझे नहीं पता, जुयू ने अपना सिर हिलाया। उसके चेहरे पर एक निराशाजनक अभिव्यक्ति दिखाई दी। मुझे नहीं पता कि क्या यह सामान्य रूप से चैम्बर ऑफ कॉमर्स को निशाना बनाने वाला एक जाल था, या यदि मैं लक्षित लक्ष्य था, लेकिन यह निश्चित है कि अंदर कुछ लोग बाहर के हमारे शत्रुओं के साथ मिलीभगत कर रहे थे। एक बार जब मुझे पता चल जाएगा कि वह कौन था जिसने मुझे धोखा देने की हिम्मत की तो मैं उन्हें अपने खून से इसकी कीमत चुकाऊँगा। ऐसा कहते हुए जुयू की खूबसूरत आंखों में बर्फ जैसी ठंडी हत्या का इरादा चमक उठा। ऐसा लग रहा था कि वह तुरंत ही अतुलनीय रूप से क्रूर, ठंडे दिल वाले और निर्दयी जूयू थर्ड यंग मास्टर में बदल गई थी, जिसने देवेश को खोजने के लिए 2000 निर्दोष कृषकों को मारने में संकोच नहीं किया था। इसके अलावा उस जाल को बनाने के लिए जिन स्टार ब्रेकर स्पार्क्स का उपयोग किया गया था, वे चैम्बर ऑफ कॉमर्स द्वारा विकसित किए गए थे और उन्हें कभी भी बाहरी लोगों को नहीं बेचा जाता है। जब तक मैं उनकी उत्पत्ति का पता लगाऊंगी, सच्चाई जल्द ही सामने आ जाएगी, उसने अपने चेहरे पर ठंडे व्यंग्य के साथ कहा। देवेश मुस्कुराया और उसे चुपचाप उन लोगों पर थोड़ी दया आ गई जो इस घात के पीछे थे। वह लगभग उस दृश्य को देख सकता था जब जूयू वापस लौटा। यह निश्चित रूप से एक विशाल तूफान बन गया होगा। बहुत संभव है कि पूरा Heng Luo chamber of commerce इसमें फंस जाएगा। जैसे ही वे गुफा के अंदर बातें कर रहे थे, उन दोनों को समय बीतने का एहसास नहीं हुआ और उनकी गहरी आपसी समझ के साथ देवेश और जूयू दोनों एक दूसरे के साथ अधिक सहज महसूस करने लगे। घाव ठीक नहीं हुए थे और बाहर के शत्रुओं के बारे में चिंता कम नहीं हुई थी। इसके अलावा जूयू में देवेश की असामान्य लचीलापन नहीं थी, इसलिए थोड़ी देर बोलने के बाद उसे थका हुआ महसूस हुआ और जल्द ही उसने सिर हिला दिया। वह नहीं जानती थी कि कितनी देर बाद, लेकिन जूयू ने अचानक देवेश को धीरे से पुकारते हुए सुना। तेजी से अपनी आंखें खोलकर वह सीधी बैठ गई और देवेश की ओर भौहें चढ़ा ली, जो अभी उसके कंधे को पकड़ रहा था, और संदेह से पूछा, तुम मुझे क्यों गले लगा रहे हो? देवेश ने उस पर व्यंग्य भरी दृष्टि डाली और उत्तर दिया, तुम अपने आप मुझ पर झुक गई। मैं? जुयू शर्मा गई, उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसे कैसे जवाब देना चाहिए। हमें निकल जाना चाहिए, वे अब इस डेड स्टार की ओर जा रहे हैं। अगर हम अभी नहीं गए तो हमें खोज लिया जाएगा, देवेश ने जल्दी से कहा और वह खड़ा हुआ, गुफा का प्रवेश द्वार खोला, अपने स्टार शटल को बुलाया और जुयू को इशारा किया। जुयू तेजी से आगे बढ़ी और स्टार शटल पर खड़ी हो गई और हल्के से फुंफकारते हुए बोली, अगली बार मुझसे दूरी बनाए रखना और विशेष रूप से मुझे गले मत लगाना, यह मेरा इरादा नहीं है। जरूर, अब से मुझे इसकी परवाह नहीं होगी कि तुम जियो या मरो। देवेश ने बस सिर हिला दिया। लगभग दो महीने तक देवेश और जूयू आइसकोल्ड डेड जोन में विभिन्न डेड स्टार्स के पार घूमते रहे और छिपते रहे। अब तक देवेश को एहसास हो गया था कि जिसने भी Heng Luo chamber of commerce starship को नष्ट करने की साजिश रची थी, वह बेहद सतर्क था। बर्फठंडे मृत क्षेत्र में कुछ न कुछ तलाशने के लिए उड़ने वाले कृषकों का आना जाना जारी था और अभी कुछ दिन पहले ही उनकी उपस्थिति कम होनी शुरू हुई थी। उन्होंने पूरे दो महीने यह पुष्टि करने में बिताए कि उस आपदा में कोई भी जीवित नहीं बचा था। मुझे लगता है कि जाल मुझ पर निर्देशित किया गया था।
एक निश्चित डेढ़ स्टार के ऊपर जू ने सोच समझकर कहा। कोई मजाक नहीं, देवेश ने सहमति में सिर हिलाया। यदि शुरुआत में उन दोनों को नहीं पता था कि जाल जू यू या चैम्बर ऑफ कॉमर्स स्टारशिप के लिए था, तो अब वे दोनों एक ही अनुमान पर पहुंच गए थे। इस घटना की योजना जू यू की हत्या करने के लिए बनाई गई थी। ओह, जू यू ने मुस्कुराते हुए देवेश की ओर देखा। उसके चेहरे पर दिलचस्पी का संकेत दिखाई दे रहा था और उसने पूछा, आप ऐसा क्यों सोचते हैं? अपना तर्क स्पष्ट करें, मैं देखना चाहता हूं कि क्या यह मेरे जैसा ही है। देवेश ने कुछ भी छुपाने की कोशिश नहीं की और बस इतना कहा, समय। उन्होंने जीवित बचे लोगों की तलाश में बहुत लंबा समय बिताया। उस स्टारशिप पर कोई भी महत्वपूर्ण व्यक्ति या महत्वपूर्ण सामग्री नहीं होनी चाहिए थी। यदि यह सब चैम्बर ऑफ कॉमर्स को नुकसान पहुंचाने के लिए स्थापित किया गया था, तो उन्हें इतनी विस्तृत खोज करने की जहमत नहीं उठानी पड़ती। वे इतनी सावधानी से काम कर रहे हैं, इस बंजर विस्तार में पूरे दो महीने बिता रहे हैं। इसका मतलब केवल यह हो सकता है कि वे डरे हुए हैं कि कोई बच गया होगा और उनके खिलाफ जवाबी कार्रवाई करेगा। चूंकि यही मामला है, इस जाल का निशाना आप ही रहे होंगे। आपके चैम्बर ऑफ कॉमर्स का स्टारशिप बस इसमें फंस गया। ऐसा कहते हुए देवेश ने जू यू की ओर विचारपूर्ण दृष्टि डाली। जू यू की खूबसूरत आंखें चमक उठीं, उसके होठों पर मुस्कान आ गई। आपकी बुद्धि काफी तेज है, ऐसा लगता है कि मैं आपको नीची दृष्टि से देख रहा हूं। लियो, वास्तव में? मुझे लगता है कि यह नो शिट शर्लक प्रकार का सिद्धांत है। देवेश का तर्क मूलतः उसके जैसा ही था। इससे जूयू को भी अप्रत्याशित रूप से पता चला कि देवेश में एक अच्छा अंकुर था, मुस्कुराती हुई रोशनी और पूछ रहा था, अगर एक दिन आत्मा की जंजीरें खुल जाती हैं और मैं तुरंत तुम्हें मारना नहीं चाहता, तो क्या तुम मेरी सेवा करना चाहते हो? क्या आप मुझे जीतने की कोशिश कर रहे हैं? देवेश ने उसे अजीब नजरों से देखा। एन, लेकिन इसकी बहुत अधिक संभावना है कि जिस क्षण आत्मा की जंजीरें खुल जाएंगी, मैं तुम्हें मार डालूंगा। जू ने ऐसे भयावह शब्द इतने हल्के ढंग से और चेहरे पर मुस्कान के साथ बोले, मानो वह किसी दोस्त से यूं ही बात कर रही हो। नहीं धन्यवाद, मैं आपके द्वारा रोके नहीं जाऊंगा। जब वह दिन आएगा, इससे पहले कि आप मेरे खिलाफ कार्रवाई करें, मैं आपको मार डालूंगा। तुम निश्चय ही शेखी बघारना जानते हो, जू यू ने तिरस्कारपूर्वक कहा। मुझे यह देखना होगा कि तुम्हारे पास मुझे मारने की किस प्रकार की क्षमता है। समय आने पर आपको इसका अनुभव होगा, देवेश ने उनके अस्थायी आश्रय से बाहर निकलने से पहले कहा, हाथ बढ़ाकर और निमंत्रण देते हुए अतिरंजित धनुष लेते हुए। लेकिन अभी के लिए हम इस अभिशप्त जगह को छोड़ दें तो कैसा रहेगा? जूयू के होठों पर एक खुशी भरी मुस्कान आ गई और उसकी आंखें अर्धचंद्राकार हो गईं। उसने भी बाहर छलांग लगाई और अपना जेड हाथ देवेश की खुली हथेली में रख दिया, जिससे उसे अपने स्टार शटल को बुलाने और उड़ान भरने से पहले उसे उस पर ले जाने की अनुमति मिल गई। दो महीने के बाद उनकी दोनों चोटें पूरी तरह से ठीक हो गईं और जू यू भी थर्ड ऑर्डर सेंट किंग क्षेत्र में अपनी चरम स्थिति में लौट आई थी। हालांकि वह अभी भी देवेश के साथ उसी स्टार शटल को साझा करने को तैयार थी। उसने देखभाल और सुरक्षा की इस भावना का भरपूर आनंद लिया। उसने खुद को बार बार चेतावनी दी थी कि वह इस अनुभूति में न डूबे, लगातार खुद को बताती रही कि यह सब सोल चेन के दुष्प्रभावों के कारण है और अगर वह सही मानसिक स्थिति में होती तो उसे किसी युवा के बारे में कुछ भी महसूस नहीं होता। देवेश जैसा आदमी, लेकिन अभी के लिए वह बस इस अपरिचित गर्मजोशी का अनुभव जारी रखना चाहती थी।
स्टार शटल बिजली की तरह चमकी और कुछ ही समय में यह जोड़ा डेड स्टार से चला गया। तारों भरे आकाश के बीच वापस आकर देवेश रुका और पूछा, अब हमें कहाँ जाना चाहिए? वाटर मून स्टार पर वापस? नहीं, अब वापस जाना बहुत दूर है। Ice cold dead zone water moon star से स्टारशिप द्वारा लगभग आधे महीने की यात्रा है, इसलिए स्टार शटल द्वारा लौटने में कम से कम तीन महीने लगेंगे। हमें रेनफॉल स्टार की ओर जाना चाहिए, यह बहुत करीब है और किसी भी स्थिति में यही मेरा मूल गंतव्य था। इस थोड़ी सी परेशानी के कारण बस कुछ मामूली देरी हुई। हम ठीक है, देवेश की कोई राय नहीं थी, वैसे भी उसके मन में कोई खास मंजिल नहीं थी। मुझे यह पता लगाने के लिए थोड़ा समय दें कि रेनफॉल स्टार किस दिशा में है। इस बर्फीले ठंडे मृत क्षेत्र में किसी भी प्रकार की तारों की रोशनी को देखना मुश्किल है। मेरी दिशा जानने में थोड़ा समय लग सकता है। जूयू की भौहें सिकुड़ गईं जब उसने नजर डाली आसपास, किसी प्रकार का संदर्भ ढूंढने का प्रयास कर रहा था, लेकिन इससे पहले कि वह ऐसा कर पाती, देवेश ने अपने स्टार शटल को एक निश्चित दिशा में उड़ने दिया। क्या तुम्हें रास्ता मालूम है? जूयू ने चिंतित होकर कहा। यदि आप सड़क को नहीं पहचानते हैं तो तारों वाले आकाश में खो जाना बहुत आसान है। देवेश मंदमंद मुस्कुराए, मेरे स्टार शटल में रेनफॉल स्टार का स्टार चार्ट होता है। यह बहुत अच्छा है। जूयू ने खुश होकर अपनी चिंताओं को दूर कर दिया। देवेश स्टार शटल में स्टार चार्ट वह था जिसे उन्होंने स्वयं तैयार किया था और यहाँ तक कि उनके ज्ञान सागर के ऊपर तैरते विशाल स्टार चार्ट के अनुसार यह इष्टतम मार्ग था। यह सत्यापित करने का एक सही अवसर था कि यह सटीक था या नहीं। आप सबसे पहले रेनफॉल स्टार क्यों जा रहे थे? जैसे ही जोड़ी आगे बढ़ी, देवेश पूछने से खुद को नहीं रोक सका। मेरे पिता ने मुझे कुछ संभालने के लिए भेजा है, जूयू ने लापरवाही से उत्तर दिया। कौन सा मामला इतना महत्वपूर्ण हो सकता है कि आपको वास्तव में व्यक्तिगत रूप से जाना होगा? ज्यादा मत पूछो। जूयू का सुंदर चेहरा कड़वा हो गया। मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ, लेकिन तुम्हें जानना होगा, यह मेरे चैम्बर ऑफ कॉमर्स के रहस्यों में से एक है। ऐसा कुछ नहीं जिसे आसानी से दूसरों को बताया जा सके। क्या आप कृपया इसे मेरे लिए अजीब नहीं बना सकते? उसने ईमानदारी से नरम और सौम्य स्वर में पूछा। ठीक है, ठीक है, बस दिखावा करो कि मैंने पूछा ही नहीं। देवेश तुरंत सहमत हो गया। उसे इस तरह देखकर वह कुछ हद तक सहन नहीं कर सका। उसके पास यह स्वीकार करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था कि एक बार जूयू जैसी महिला ने दयनीय रूप धारण कर लिया और भीख मांगी तो कोई भी उसे मना नहीं कर पाएगा। देवेश पहले से ही उसके अनूठे आकर्षण से पूरी तरह मंत्रमुग्ध हो चुका था और उसके साथ बिताए दिन उसके दिल और दिमाग के बीच एक बड़ी लड़ाई थे। उसे लगातार खुद को याद दिलाने की जरूरत थी कि वह गलती से भी उसके जादू में न फंसे और उसके प्रति अपनी वफादारी का वादा न करे। यह इस संबंध में उनके निरंतर प्रयासों के कारण था कि वह संयम की कुछ झलक बनाए रखने में सक्षम थे और आत्मा की जंजीरों के गुलाम नहीं बने। उनका मानना था कि जू यू भी सोल चेन की शक्ति से निपटने के लिए कड़ी मेहनत कर रही थी। उन दोनों के बीच इस बारे में एक गुप्त समझ थी, इसलिए उन्होंने तुरंत इस विशेष विषय पर बात करना बंद कर दिया। ऐसा प्रतीत होता है कि जो कुछ हुआ उसके बारे में उसे थोड़ी शर्मिंदगी महसूस हुई। जू यू ने अचानक पूछा, आप किस गुण की शक्ति विकसित करते हैं?
क्या यह यांग है या आग? पहले दिन जब वह और देवेश उस डेड स्टार के ऊपर उछल कूद कर रहे थे, तब उसे देवेश की ताकत के बारे में थोड़ा बहुत पता चला था, लेकिन अब तक भी वह उसकी असली प्रकृति के बारे में स्पष्ट नहीं थी। तुम क्यों पूछ रहे हो? देवेश कुछ सतर्क हो गया। मैंने सोचा था कि यदि आप इच्छुक हों तो मैं आपको एक ऐसे गुरु की तलाश में मदद कर सकता हूं जो आपकी खेती का मार्गदर्शन कर सके और आपको अपनी ताकत का उपयोग करना और अंतर्दृष्टि प्राप्त करना सिखा सके। जू ने ईमानदारी से कहा, साधना की राह पर किसी के साथ आपको सिखाने से एक बड़ा बदलाव आ सकता है, और चूंकि आप अपनी दुनिया से स्टार फील्ड में प्रवेश करने वाले पहले व्यक्ति हैं, तो किसी को भी आपको कुछ सामान्य ज्ञान की बातें भी नहीं सिखानी चाहिए। हाँ, गुरु की तलाश करो। देवेश ने ये बातें सुनी और बहुत आश्चर्यचकित हुआ। और मेरे चैम्बर ऑफ कॉमर्स में कई बुजुर्ग और मास्टर हैं जो सभी प्रकार की विभिन्न विशेषताओं में कुशल हैं। ऐसे व्यक्ति को ढूंढना मुश्किल नहीं होना चाहिए जो आपके साथ अच्छा मेल खाता हो। यहाँ तक कि मेरे पास कई मास्टर हैं जिनसे मैं अध्ययन करता हूँ। नहीं धन्यवाद, शायद ऐसा कोई नहीं है जो मुझे सिखा सके, देवेश ने मुस्कुराते हुए सिर हिलाया। मना करने में इतनी जल्दी मत करो, इससे तुम्हें कोई नुकसान नहीं है। ऐसी बात नहीं है, मुझे कोई सिखा नहीं सकता क्योंकि मेरी ताकत का गुण कुछ खास है। विशेष? विशेष कैसे? इस बार आश्चर्यचकित होने की बारी जुयू की थी। देवेश थोड़ा घबरा गया, लेकिन जुयू के किसी भी अजीब विचार को दूर करने के लिए उसने तुरंत राक्षसी ज्वाला का एक समूह तैयार किया। धधकती हुई काली काली लपटें एक रहस्यमय प्रकार का आकर्षण बिखेर रही थीं, जैसे कि एक खिलता हुआ काला गुलाब जो किसी की आत्मा को निगलने में सक्षम हो और साथ ही दुनिया में किसी भी चीज को राख में बदल दे। जुयू की आंखें चमक उठीं जब वह काली लौ के इस द्रव्यमान को स्तब्ध होकर देख रही थी। वह महसूस कर सकती थी कि राक्षसी ज्वाला के इस समूह का रहस्य कितना गहरा था, और जब उसने इसके पीछे की विशेषताओं की जांच की तो वह चिंतित होकर चिल्लाने से खुद को नहीं रोक सकी। ऐसी विरोधाभासी शक्ति कैसे अस्तित्व में हो सकती है? राक्षसी ज्वाला का समूह एक ही समय में ठंडा और गर्म दोनों था, जिसमें शुद्ध यांग और द्वेषपूर्ण बुराई पूरी तरह से सहअस्तित्व में थी। सभी प्रकार के अंतर्विरोध एक दूसरे को बढ़ावा देते हुए एक साथ जुड़ गए, एक अनोखी चीज में विकसित हुए जिसका कोई समकक्ष नहीं लग रहा था। जूयू ने ऐसी अजीब शक्ति कभी नहीं देखी थी। उसके लिए यह कल्पना करना कठिन था कि एक कृषक जिस पर इस शक्ति का आक्रमण हुआ हो, वह इसका समाधान कैसे कर पाएगा या उसका विरोध भी कर पाएगा। कम से कम वह कोई रास्ता नहीं सोच पा रही थी। घबराहट के साथ साथ उत्साह का स्पर्श उसकी खूबसूरत आंखों की गहराई में चमक उठा। वह इस राक्षसी ज्वाला के अद्वितीय गुणों से भयभीत थी और देवेश की विशाल क्षमता से उत्साहित भी थी। यह आदमी वर्तमान में सिर्फ एक दूसरे क्रम का संत था, इसलिए उसकी अनोखी ताकत ज्यादा भूमिका नहीं निभा सकती थी, लेकिन अगर उसे उचित प्रशिक्षण प्राप्त करना था और सेंट किंग दायरे या ओरिजिन रिटर्निंग दायरे में मास्टर बनना था, तो यह राक्षसी ज्वाला अकल्पनीय पराक्रम प्रदर्शित करने में सक्षम होंगे। उसकी शक्ति के विरोधाभासी गुण उसे एक प्राकृतिक लाभ देंगे जिसे अन्य लोग प्राप्त करने का केवल सपना देख सकते हैं।
एक बार जब वह पूरी तरह से परिपक्व हो गया तो किसी ऐसे व्यक्ति को ढूंढना मुश्किल होगा जो उसी दायरे में उसका प्रतिद्वंद्वी हो सके। केवल अगर दूसरे पक्ष ने भी कोई विशेष ताकत विकसित की होगी तो उन्हें उसके खिलाफ मौका मिलेगा। क्या आपके चैम्बर ऑफ कॉमर्स में कोई है जिसके पास मेरे जैसी शक्ति है? देवेश ने पूछा। नहीं, जूयू ने ईमानदारी से अपना सिर हिलाया और उसके लिए एक गुरु की तलाश करने के विचार को खारिज कर दिया। उसकी खूबसूरत आंखों में अगले ही पल एक अलग तरह की रोशनी चमक रही थी और उसने पुकारा, देवेश, क्या विचार है कि हम एक सौदा करें? कैसा सौदा? जब हम सोल चेन बंधन को खोल देंगे तो मैं आपके खिलाफ कार्रवाई नहीं करूंगा। हमारे बीच की सभी शिकायतें दूर हो जाएंगी और मैं आपको अपनी ताकत में सुधार करने के लिए सर्वोत्तम खेती का माहौल और संसाधन प्रदान करूंगा, जिससे आप जितनी जल्दी हो सके आगे बढ़ सकें। संभव। ओह, देवेश की अभिव्यक्ति नहीं बदली, उसके चेहरे पर हल्की सी मुस्कान बरकरार रही और उसने पूछा, और आपकी शर्तें क्या हैं? मैं चाहता हूं कि तुम मेरा अनुसरण करो। तुम्हारे पीछे आओ, देवेश ने सिर हिलाया, मैंने पहले ही कहा था, मैं तुमसे नहीं रुकूंगा। मेरी सेवा करने और मेरा अनुसरण करने में बहुत बड़ा अंतर है, जूयू ने कहा, क्या तुम इतना भी नहीं समझ सकते? मेरे लिए यह वही बात है। ज्यादा से ज्यादा मैं तुम्हें अपना पीछा करने का मौका दे सकता हूं। जूयू का चेहरा लाल हो गया और उसने अपने पतले होंठ काटे, ऐसा लग रहा था कि उसने बड़ी रियायत दी है। देवेश के पास मौजूद विशेष ताकत ने वास्तव में उसे जीतने का इरादा जगा दिया था। हालांकि जूयू ने जो कहा उसे सुनकर देवेश हंसे बिना नहीं रह सका। आप किस पर हंस रहे हो? जूयू की लाली और गहरी हो गई क्योंकि वह शर्म से कुछ क्रोधित हो गई। आपकी सार्वजनिक पहचान जूयू थर्ड यंग मास्टर है। अगर मैं आपका पीछा नहीं करूं तो क्या इस दुनिया में ऐसा कोई होगा जो ऐसा करेगा? क्या आप सचमुच उस हद तक अकेले हैं? तुम कमीने, जूयू गुस्से से चिल्लाया।